हेलो फ्रेंट, स्वागत है आप सभी का सरेंडी पिटेजिम रेज के पार्ट 11 में पार्ट के सुरवात होती है पास्ट के साल 2013 में जहां जैसे ही हुई यंग एक बसी स्टॉप पर पहुंचता है उसकी नजहर हॉंग जुपर पर जाती है जो की सड़क के उस और थी हॉंग जुको देखकर हुई यंग बहुत ही जादा खुश हो जाता है और अचानक कि अपने स्कूल बैग से एक छोटा सा बैग निकालता है लेकिन उसी समय उसे उसकी मॉम का कॉल आ जाता है जो उसे कुछ देर और वेट करने के लिए कहती है वो यंग भी काफी खुश था इस वज़े से वो इस बात पर ध्यान नहीं देता लेकिन जैसे उसकी मॉम बताती है कि कल वो यूएस सिफ्ट हो रहे है वो यंग काफी सौक हो जाता है वो अपनी मॉम से इस बार में बात करने कोशिस करता है लेकिन उसकी मॉम कहती है कि आस तक उनों ने अपना कोई भी डिसीजन नहीं बदला है साथ ही कहती है कि उन्हें इसकूल के बार में चिंता करने की जर्रत नहीं है और जल्द ही वो यूएस जाएंगे ये सुनकर हुएंग काफी अपसर्ट हो जाता है उसी समय हौंग जू की विनाजर जैसी हुएंग पर बढ़ती है वो उसे वहीं पर रुखने के लिए कहकर तुरंत उसकी और आने लगती है अब हौंग जू उसके पास तक पहुच पाती उससे पहले ही हुएंग की बस भी आ जाती है और वो वही बैक बस इस्टैन पर छोड़ कर बस में बैटकर निकल जाता है इसे के साथ हम वापस से प्रेजन में पहुच जाते हैं जहां हुएंग हौंग जू से कहता है कि उसके लैप लाइफ को फेलोते देख उसे बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है हुएंग जू को समझ पाती उससे पहले हुएंग उसके सामने बैटकर उसे उसकी चोट और हार्ट एक दुनों से रिकावर होने के लिए कहकर तुरंत उसे किस कर देता है हुएंग जू भी से कुछ नहीं कह पाती पर उसके फोन की रिंग सुनकर जैसी हुएंग जू को रियलाइज होता है वो उसे धक्का देकर दूर अटा देती है और कहने लगती है कि वो ये सब कुछ क्या कर रहा है साथ ही उसे आगे से इस तरह के प्रैंक करने से भी मना करती है हुएंग कहता है कि ये कोई प्रैंक नहीं है वो आज से 10 साल पहले भी उसे लाइक करता था और आज भी उसी तरह से लाइक करता है बस उसे ये चीज़ बताने में बहुत ही ज़ादा टाइम लग गया हॉंग जो के कहने पर कि वो ये क्या बते कर रहा है और वो सिर्फ दोनों फ्रेंड्स ही है हुई यंग कहता है कि उन्होंने ज़स्ट अभी किस किया है और क्या वो सच में फ्रेंड्स ही है साथ ही इस बारे में उसे और अच्छे से सोचने के लिए कहकर वहाँ से चला जाता है सीन सिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है हेजी को जो कि अभी भी होंग जुके बारे में ही सोच रही थी पर उसी समय जैसी उसके नजर मिश्टर सौन पर बढ़ती है वो होंग जुके बारे में तुरंट भूल जाती है हेजी सौन को हाइकर निकोसिस करती है लेकिन हेजी को देखते ही सौन तुरंट अपना रास्ता बदल देता है और सीधे स्कूल के अंदर भाग जाता है हेजी भी इस चीज़ से काफी कनफ्यूज हो जाती है और फिर सोचने लगती है कि उसे तो सौन के सूस भी वापस करने है जिसके बाद वो सीधे सौन के पाज जाती है लेकिन हेजी को देखती ही वो फिर से वहाँ से भाग जाता है हेजी उसका पीशा करते करते medical room में पहुंचती है लेकिन वहाँ जाकर वो देखती है कि सौन तो वहाँ पर मौजूद ही नहीं है जिस वज़े से वो वहाँ से चली जाती है और उसके जाते हैं हम देखते हैं कि हेजी उसे ना देख पाए इसलिए सौन बैड के पीछे ही छिप गया था वहीं दूसरे वर दिखाया जाता है संग पिल को जो की अपने रेस्टोरेंट का खाना बनाने के तयारी कर रहा था कि उसी समय होंग जू को वहाँ पर खड़े देख वो बहुत ही जादा डर जाता है और उसे पूछने लगता है कि वह यहाँ क्या कर रही है होंग जू कहती है कि वह बहुत जादा बोरो रही है इसलिए वो भी उसकी हेल्प कराएगी संग पिलो से मना करने के कोशिस करता है लेकिन होंग जू उसकी एक भी बात सुनने को तयार नहीं होती पर कुछी देर बात प्याज को छिलते छिलते होंग जू से बहुत ही जादा चोटा कर देती है जिसे देखकर संग पिलो से उसकी हेल्प करने से मना करता है अब बातों ही बातों में हॉंग जू संग पिल से पूशने लगती है कि वो किसी को डेट क्यों नहीं कर रहा है संग पिल कहता है कि जब उसने हॉंग जू और हेजी को उसकी डेट सैट कराने के लिए कहा था तो उन दोनों ने उसके नहीं सुनी और अब जब तक उसका रेस्ट्रेंट अच्छे से फेमस नहीं हो जाता तब तक वो डेटिंग नहीं करेगा संग फिल भी अचानक ये काफी सर्पाइस होकर उससे पूछने लगता है कि वो ये सब क्यों पूछ रही है और क्या वो किसी को डेट कर रही है हौंग जुबी इसका जवाब तो नहीं देती पर बात गुमाने के लिए कहने लगती है कि वो उसके लिए और प्याच छिलेगी जिस पर संग फिल पूरा बैग इसके सामने उडेल देता है सेन सिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है बीक वूग को जो की हुएंग के उनके कॉल ना उठाने के वज़े से काफी परिसान लग रहे थी इसी बीच बहार आकर जैसी वो उस गाड़ी को वाँ पर खड़े देखते हैं वो फिर से चिलाना शुरू कर देते हैं और उसकी ओनर को कॉल करते हैं उसी समय मिजबे भी वहाँ पहुँच जाती है और असल में इस गाड़ी की ओनर मिजबे ही है उनके इतने सारे एंप्लाइज को देखकर बीक वूक उन से प्यार से बात करने लगता है और कहने लगता है कि उन्होंने हजारो बार उने मना कर दिया है कि गाड़ी यहाँ पर ना खड़ी करें लेकिन वो फिर भी बार बार उनकी बिल्डिंग के सामने ही गाड़ी खड़ी कर देती है पर तभी मिजबे कहने लगती है कि उन्होंने उनकी बिल्डिंग नहीं बलकि अपोजिट बिल्डिंग के सामने गाड़ी खड़ी करी है और अपोजिट बिल्डिंग के ओनर ने उन्हें ये करने के लिए अलाओ भी किया है क्योंकि वो उनकी तरह narrow minded नहीं है ये सुनते ही बीकुक और irritate हो जाता है कुछी देर बाद बीकुक उनसे पूशने लगता है कि कहीं वो ये सब इस वज़े से तो नहीं कर रही है क्योंकि वो उनका first love है और इतना सुनते ही मिजबे उन पर हचना शुरू कर देती है और कहने लगती है कि क्या वो उनके बारे में ऐसा सोचता है साथ ही कहती है कि पहली की बात कुछ और थी उस टाइम वो क्यूट और यंग दोनों थे लेकिन इस समय वो सिर्फ पथैटिक हैं और ये कहकर वहाँ से चली जाती है दूसरी और दिखाया जाता है हुयंको जो कि घर में बरतन दोते वे भी वही सब कुछ याद करके बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा था उसी समय बीकवक भी वहाँ पहुँच जाता है जो उसे खुश देखकर इसका रिजन पूशने लगता है इसी बीच बीकवक कहता है कि उसने उसका कॉंटरक बढ़ाने की कोसिस करी लेकिन हैड ओफिस ने ऐसा मना कर दिया है साथ ही कहने लगता है कि उसे ये डिल फैनल करने के लिए यूएश चले जाना चाहिए और ये डिल खतम करते ही वापस आ जाना चाहिए हो यंग पूशने लगता है कि इस समय कितना टाइम लग सकता है बीकोप के कहने पर कि इसमें डेट से दो माईने लग जाएंगे हुएंग कहता है कि इसी वजय से वह वहाँपर नहीं जाना चाहता ये सुनते ही बीकोप उसके उपर चिलाने लगता है कि क्या वह होंगजु के साथ कुछ नहीं होने वाला और अकेला वही एक आदमी ऐसा नहीं है जिसका फर्स्ट लव था उनकी बाते सुनकर हुए एक भी कन्फ्यूजर जाता है कि आखिर इन्हें क्या हुआ इसी भी सीन सिफ्ट होता है हेजी पर जो कि सौन को डूंडते वे फिर से आफिस में पहुंच गई थी जहां पर एक और टीचर हेजी को बताता है कि सौन को वाइस प्रिंसिपल या निवसी के फादर ने बुलाया है उसी समय सौन भी वहाँ पहुंच जाता है और हेजी की स्माइल देखकर वो समझ जाता है कि अब वो नहीं बचने वाला जिसके बाद हेजी उसे ग्राउंड में ले जाती है और कहने लगती है कि इतना ढूणने के बाद भी वो सुबह से उसे नहीं मिल पाई हेजी पूछने लगती है कि उसके फादर ने उसे क्यों बुलाया था सौन कहता है कि वाइस प्रिंसिपल चाते हैं कि इस वीक सभी टीचर्स हाइकिंग पर जाएं जी सुनते ही हेजी भी कहने लगती है कि उसके फादर उसे हमेसा ही हाइकिंग पर ले जाते रहते हैं क्योंकि वो उन्हें मना नहीं करता साथ ही कहती है कि उसे आगे से उसके फादर को मना भी करना चाहिए हेजी सौन से पूछती है कि क्या वो नेक्स डे फ्री है सौन के हाँ कहते ही हेजी उसके साथ लंच पर चलने के लिए कहती है सॉन काफी मना करने की कोशिस करता है लेकिन हेजी उसकी एक भी बात नहीं सुनती और उसे नेक्स डे मिलने के लिए कैकर वहाँ से चली जाती है सॉन भी नेक्स डे उसके साथ लणिश करने के डिया से काफी सौक भी था और मनी मन काफी खुष भी हो रहा था सीन शिफ्ट होतार हमें दिखाया जाता है हुयंग को जो की अभी भी अपने फोन को ही गुर रहा था कि तबी संगपिल उसे मैसेज करके बताता है कि हौंग जू उसके रेस्टरेंट में है और यह पता चलते ही हुयंग तयार होकर तुरंत वहीं के लिए निकल जाता है दूसरे और दिखाया जाता है हौंग जू को जो की आराम से खाना खा रही थी कि तबी उसके फोन पर जूनो का कॉल आता है जो कि उसने किसी और नाम से सेव किया था यह देखकर संगपिल जैसे कॉल के बारे में पूछता है हौंग जू जूनो की बुराई करना सुरू कर देती है लेकिन संगपिल को उसकी एक भी बात समझ नहीं आती और वो उसे पहले खाना खाने के लिए कहता है अब बातों ही बातों में जैसे संगपिल बताता है कि हौयंग भी वहां आने वाला है हौंग जू उसी के उपर चिलाने लगती है कि उसने हौयंग को यहाँ पर क्यों बुलाया संगपिल भी कहता है कि वो भी यहाँ पर सिर्फ खाना खाने आ रहा है इतना सुनते ही होंग जु भी तुरंत अपना बैग और श्टिक्स उठा कर जल्दी बाची में उसके रेश्टरेंट से निकल जाती है कुछी देर बाद होयंग दु रेश्टरेंट में पहुंचते ही होंग जु को देखने लगता है लेकिन उसे वो कहीना जड़ नहीं आती जिस पर संगपिल उसे बताता है कि उसके बारे में सुनते ही होंग जु तुरंत यहां से चली गई है अब होयंग के उदास चेरे को देखकर संगपिल अचानक ही कहता है कि अब उसे ही कुछ करना होगा सेन सिफ्ट उतर हमें दिखाया जाता है होंग जु को जो की एक बस स्टेंड पर आकर बैड़ गई थी जहां अचानक ही उसे भी पास्ट का वही दिन याद आने लगता है जहां होंग जु अपना करियर गोल लेकर बैटी थी और जैसे ही उसके नजर हुयंग पर पड़ी थी वो सीधे उसकी और चली गई थी यह देखकर होंग जु भी कहने लगती है कि अब उसे पास्ट के सारी चीज़े याद आने लगी है वो अब इस बारे में सोची रही थी कि तबी जुनो भी नशे की हालत में उसे मैसेज करने लगता है दूसरी और दिखाये जाता है जुनो को जो कि उसके उनी सभी लेटर्स को पढ़ रहा था और कह रहा था कि हौंग जु ने कहा था कि उसका प्यार कभी उसके लिए नहीं बदलेगा तो अब उसे क्या हो गया है और यही सब कुछ याद करके वो रोने लगता है दूसरी और हौंग जु जो कि बस से अब घर जा रही थी अचानक ही जुनो उसे मैसेज़ करके कहता है कि अगर उसने उसका रिप्लाइ नहीं किया तो उसे उसके प्रोजेक्स से निकाल देगा हौंग जु भी कहने लगती है कि उसे लगता था कि ब्रेक अप रिलेशन्शिप का ही पार्ट होता है लेकिन अब सजम उसका रिलेशन्शिप खतम होने वाला है साथ ही कहने लगती है कि वो बिना रिलेशन्शिप के ही ठीक है पर उसी समय अचानक उसे फिर से पास्ट का वही दिनी आदाने लगता है जब हॉंग जू पास्ट में अपने उसी करियर गोल को लेकर हुयंग के पास जा रही थी लेकिन उसके वहाँ पहुंचने से पहले ही हुयंग बस में बैटकर वहाँ से निकल गया था यह देखकर हॉंग जू काफी अपसेट हो गई थी इसी बीच पास्ट में हॉंग जू हुयंग के क्लास के बाहर खड़ी भी काफी ज़्यादा सौक लग रही थी हॉंग जू को वहाँ पर खड़े देख संग पिल भी काफी कंफ्यूज लग रहा था पर जैसे ही वह अंदर जाता है वह भी सौक रह जाता है क्योंकि बोर्ड पर हुयंग के स्कूल छोड़ कर यूएश जाने के बारे में लिखा हुआ था हॉंग जू भी यही चीज पढ़कर काफी ज़्यादा सौक हो गई थी और प्रेजन्ट में सोच रही थी कि जिस रेलेशनसिप की ऐसी एंडिंग हो उन्हें ऐसा रेलेशनसिप शुरू ही नहीं करना चाहिए सेंसिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग और दिखाया जाता है हॉंग जू को जो की मेडिटेशन करते वे अपने गुस्ट को कंट्रोल करने की कोसिस कर रही थी और खुद को समझाने की कोसिस कर रही थी कि ये टाइम भी जल्द ही निकल जाएगा लेकिन उसी समय उसके डोर बैल बच जाती है और बाहर जाकर देखती है कि संगपिल उसका इंतिजार कर रहा है संगपिल हॉंग जू को उनके साथ ट्रिक पर चलने के लिए कहता है हॉंग जू पहले इस बारे में सोचती है लेकिन जैसे उसके नजर होयंग पर पड़ती है वो तुरंत मना कर देती है संगपिल उसे कहने लगता है कि अपने रेश्टराइंट में काम करने के और जैसे पिछले दो साल से उसने एक भी दिन का ब्रेक नहीं लिया है और वो उन सब लोगों के साथ बाहर गूमने जाना चाहता है तो क्या वो उसके साथ नहीं चलना चाहेगी हौंग जू थोड़ा सोचने पर मजबूर हो जाती है और कहने लगती है कि वो दोनों ही टेप पर जा सकते हैं पर संगपिल कहता है कि सिर्व दोनों नहीं जा रहे हैं बलकि हुयंग के अंकल बेकुक और हेजी भी जॉइन करने वाली है ये सुनकर हौंग जू का भी मन तो हो जाता है लेकिन तभी अचानक यों संगपिल से कहने लगती है कि वो हुयंग के साथ नहीं जा सकती उन दोनों के बीच चीजे थोड़ी आकवर्ड हैं और इतना सुनते ही अचानकी संगपिल हुयंग को चिला कर कहने लगता है कि हौंग जू भी संगपिल को तुरण चुप करा देती है और उनके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है पार्ट पहल के सुरवात होती है जहां वो सभी ट्रिप के लिए निकल गए थे गाड़ी में बैटकर भी हुयंग सिर्फ हौंग जू को ही घुरे जा रहा था जिससे ह हौंग जू भी काफी ज़्यादा अनकमफरेटेबल हो जाती है वहीं दूसरी और वीकुक की हालत इतनी ज़्यादा खराब हो जाती है कि वो किसी से भी बात करने को रिडी ही नहीं होता इसी बीच उन दोनों को इतना अकॉर्ड होते देख संगपिल कहता है कि उन दोनों को देख कर कोई भी सोचेगा कि उन दोनों के बीच को चल रहा है वहीं होंग जू कहती है कि अगर वो चुप नहीं हुआ तो वो उसकी गर्दन तोड़ देगी अब कुछ देर बाद वो जैसी एक के स्टॉप पर पहुंचते हैं बीक वो तुरंद गाड़ी से उतर कर भाग ज जाता है संगपिल को स्नैक ले निकले जाता देख होंग जू उसके साथ चलने कोसिस करती है लेकिन संगपिल उसे वहीं पर छोड़कर चला जाता है जिसके बाद हुयंग भी होंग जू की हेल्प गरने के लिए तुरंद पहुंच जाता है सीन सिफ्ट होता है जहां होंग pretend करेगी कि कल उनकी बीच खुश नहीं हुआ जिस पर होयं कहने लगता है कि किस बारे में बात कर रही है उनकी case करने के बारे में या फिर उसनों से अपनी feelings बताई इस बारे में होंग जू कहती है कि वो दोनों के लिए ही ऐसा pretend करेगी पर जैसे होयं कहता है कि हौंग जू की दिमाग में पूरा टाइम वही है और इस चीज को वो बहुत ही ज़ादा इंजॉय कर रहा है हौंग जू भी इसके बाद का कोई जवाब नहीं देती और वाश्रूम जाने लगती है हौई अंग उसकी हेल्प करने को सिस करता है लेकिन हौंग जू उसे कुछ है लेकिन हौंग जू से कहता है कि वो गाड़ी चलाने के कंडिशन में नहीं है और उसे पीछे बैठने के लिए कहकर खुद गाड़ी चलाने बैठ जाता है पर हौंग जू बैक सीट पर जाकर बैठ पाती उससे पहले ही बीकुक वहां कर बैठ जाता है और अब हौंग में ही संग पिल और बीक वूग पीछे बैठते ही सो जाते हैं वहीं उन दोनों के बीजिक बहुत ही ओकर्ड साइलेंस हो जाता है उसी समय जुनों होंग जू को मैसेज करता है और कल रात के अपने बिहेवियर के लिए उससे माफी मांगता है साथी सब कुछ बुला के हो यंग नहीं मानता तो होंग जू से खिलाने के पदले खुदी खा लेती है और कहती है कि उसमें अब लाश्ट पीस बचा है और ना चाते भी हो यंग को अपने हाथों से ही उसे खाना पड़ता है अब कुछ दूर जाते ही जैसे ही होंग जू के नजर सी साइड पर जाती है और संग पिल और बीकुक को भी जगा देती है अब नेक सीन में ही वो सभी अपनी डेस्टनेशन पर पहुँच चुके थे जहां घर में जाते ही वो सभी काफी एकसाइड़ हो जाते हैं वहीं होंग जूस्ची से और वी जाद खुस हो जाती है कि वो घर से ही सी को देख सकती है उसी समय हो यंग को कुछ समान निकालते देख होंग जू के पूशने पर वो कहता है कि संग पिल ने डिनर के लिए कुछ ग्रेडियन्स पैक किये हैं और वो उन्हें ही निकाल रहा है वहीं दूसरे और दिखाया जाता है संग पिल और बीकुक को जो की फिसिं के लिए कहती है पर तबी हुयंग उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि वो दोनों इस काम को साथ में निपटा कर साथ में उने जॉइन करेंगे हुयंग के हाथ पकड़ते ही हौंग जू काफी एम्बेरस हो जाती है और उसे कहकर चली जाती है कि अब उसे सारा काम खु कर सकती है और जो कहती है कि वो हुयंग से नफरत करती है जिस पर हेजी उसे फिर से टीज करने लगती है हेजी उसे कहती है कि वो सौन के साथ वहां आने वाली है साथ ही बताती है कि वो नाइट आउट भी आज वहीं पर करेंगे इसी बीचे में दिखाया जाता है सौन और ह ही के पादर को जहांपर ही की सीज हाइव कर रहे थे लेकिन सोट उन्हें वहां बर बार मना कर रहा था लेकिन उसके इतना मना करने के बावजूद भी ही के फादर मानने को तैयार नहीं होते और उसके लिए एक कैज़सीर कर देते हैं इस चीश से फंग और इसी समय ही जी को वहाँ पर देखकर फिर से उसके मुन में घंडिया बजने लगती हैं सीन सिफ्ट वतार हमें दिखाया जाता है संग पिल और बीकुक को जहां पर बीकुक फिर से सोने लग गया था कुछ देर बाद हॉंग जो और हो यंग भी वहाँ पहुंच जाते हैं जो उनकी फ्रेंड्स के साथ कई बार फिसिंग करने गया है संग फिल उसे अपने साथ ले जाने लगता है हो यंग कमा से जाने का मन तो नहीं होता लेकिन ना चाते में भी उसे जाना पड़ता है इसी भी सिन सिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है मीजबे और जुनों के दोस्त को जहां जुनका दोस्त मिसबे से कहता है कि इस प्रोजेक्ट के लिए उन्हें हांग जुका हटा कर किसी और प्रोडूसर को रखना होगा और कहता है कि उन दोनों के एक साथ काम करने के वज़े से कोई फायदा नहीं होगा पर मिसबे कहने लगती है कि एक कैनिमेटर जानता ह कि उसे अपनी स्टोरी को किस तरह से बहतरीन बनाना है और उसकी हर एक डिटेल के बारे में सिर्फ एक एनिमेटर ही जानता है साथ ही कहने लगती है कि इसी स्टोरी के बारे में उन दोनों से ज्यादा अच्छा और कोई नहीं जान सकता क्योंकि उन दोनों ने इसी स्टोरी को feel किया है लेकिन वो आदमी फ्रिव माने को तयार नहीं होता और यहीं हमें दिखाया जाता है कि जब जुनो नसे की हालत में उन सभी letters को पढ़ रहा था उसी समय उसने वहां आकर जुनो को इस condition में देख लिया था इधर मिजबे कहती है कि होंग जु एक professional है और वो अपने private life को इस कम involved नहीं होने देगी पर वो आदमी कहता है कि होंग जु प्रोफेशनल है लेकिन उसका writer प्रोफेशनल नहीं है और वो यह सब handle नहीं कर पाएगा तभी मिजबे किसी चीज़ पर agree होती है इसी बीच दिखाया जाता है होंग जु को जिसे अचाने की मिजबे का call आता है और वो कहती है कि next week से उसे बांग जुनों के स्टोडियो में जाकर काम करना होगा ताकि वो एक साथ काम करके अच्चे standing के साथ इस script को और भी ज़्यादा बहतरीन बना सकें क्योंकि अगले एक next month में उन्हें इस चीज़ का production करना है होंग जु उन्हें समझाने की काफी कुछिस करती है लेकिन मिजबे उसकी एक भी बा क्याता है कि उसने एक बार अपने क्लाइट को फिस पगड़ते वे देखा था साथी संगपिल उसकी तारीफ करने लगता है और कहने लगता है कि वो तो हर चीज में perfect है अचाना की संगपिल पूछने लगता है कि क्या यूएस जाकर कभी उसकी मॉम ने उससे पूछा है कि फिसकी मॉम को उससे एक्सपेक्टेशन नहीं थी ज度 करते वे भी हूए उसकी मॉम ने बहुँकों यि झेख रहा था जिसे वहाँ पर बैठी वी नजर नहीं आ रही थी अब वो दोनों बात करे रहे थी कि उसी समय संगपिल के नजर होंगजू पर पढ़ती है जो कि गूंते गूंते सी साइड पर पहुँच गई थी संगपिल उसे चिला कर कहने लगता है कि जल्द ही टाइड आने वाला है और जल्द से उसे वापिस आने के लिए कहता है पर जब होंगजू को उसकी आवाज नहीं आती तो हुयंग फिसिंग बीच में छोड़कर उसके पास जाने लगता है अब उधर जैसे ही होंग जू सी साइड पर पहुंचती है उसकी नजर एक सी कुकमबर पर पढ़ जाती है जिसे निकालने के चकर में वो बस गिरने ही लगती है लेकिन उसी समय हुयंग महाँ पर आकर उसे बचा लेता है होयंग होंग जू को बताता है कि जल्दी यहाँ पर टायड आने वाला है और उन्हें यहाँ से जाना चाहिए पर होंग जू उसे भी सी कुकमबर निकालने के लिए कहने लगती है होयंग के उसे काम कराने के लिए उसे कहने लगती है कि सायद उसे सी कुकमबर निकालने में ड indem he ready इसडी काफी सर्मा जाती है उसी समय ही को उसकी सिष्टर का कॉल भी आता है ही इशी अपने सिष्टर से कहने लगती है कि वो हंग्जो के साथ बाहर गोमने आई है लेकिन तभी अचानक ही हेजी की एक्सप्रेशन थोड़ा चेंज हो जाते हैं जब उसकी सिस्टर उससे सौन की फोटोस मांगने लगती है ये सुनकर हेजी काफी सर्प्राइज हो जाती है अब कॉल कट करते ही जैसे ही वो सौन से पूछने लगती है कि क्या वो उसकी बेहन के साथ ब्लाइंड डेट पर जाने वाला है सौन बहुती सौक हो जाता है और उसके किसी बात का कोई जवाब नहीं दे पाता हेजी भी इस चीज की वज़े से बहुती ज़्यादा अपसेट हो जाती है दूसरी और दिखाया जाता है हौंग जू और हुयंग को जहां हौंग जू ने हुयंग को सी क्लैम्स पकड़ने की डूटी पर लगा दिया था हुयंग भी हौंग जू के लिए कई सारी चीजे पकड़ने लगता है हौंग जू हुयंग को वापिस चलने के लिए कहती है पर हुयंग कहता है कि उसे एक लॉंग लेक्ट ओक्टोपस चाहिए था और जब तक वो हौंग जू के लिए उसे नहीं पकड़ेगा तब तक वो वापिस नहीं जाएगा वो दोनों ही एक दूसरे के साथ काफी ज़्यादा एंजॉय करने लगते हैं अब काफी देर कोशिस करने के बाद फाइनली हुयंग को एक अक्टोपस दिख जाता है जैसे देखते ही हौंग जू कहने लगती है कि वो खुद उसे पकड़ेगी लेकिन जब उससे वो नहीं नि उसके रियक्सन को देखकर हुयंग भी कहने लगता है कि सायद वो उसे अभी किस करने वाली थी पर हुंग जू उसे कुछ नहीं कहती अगले ही पल जैसे हुयंग हुंग जू से उसकी कैप के बारे में पूछता है जिसमें उन्होंने वो सारी चीज़े गठे की थी हुंग बिना कहे चुपचाब वहां से जाने लगता है और उसे सारी चीजे वापस लाने के लिए कहता है अब सेन सिफ्ट होता है हेजी पर जो की बहुती गुस्से में गार्लिक को कूट रही थी उसी समय हुएंग और हॉंग्जु भी जैसे वहां पहुंसते हैं वो भी कमरे का एट के लिए कहकर हेजी को अपने साथ लेकर बाहर चली जाती है बीकुक के पूशने पर संगपिल कहता है कि उसे खुद नहीं मालूम कि वह इतना गुस्से में क्यों है साथ ही संगपिल जैसे कहता है कि उसने हेजी को इतना गुस्से में लाश टाइम तब देखा था जब उसक ही हौंग जू हेजी से पूशने लगती है कि آessa हिरो इतना ज़्यादा गुस्सए में मैं क्यों था है हेजी के कहने पर कि ABed Agro काफी दूप कर दिया है कि यहां कहसे कार इस गांफिन्ड में फ्लैस बैक में जहां हेजी को सौन के पूशने लगती है कि क्या वो उसके साथ डेट पर जाना पसंद करेगा। ये सुनकर सौन बहुत ही ज़्यादा सर्पाइज हो जाता है। और कहने लगता है कि उसके जोग को सुनकर थो काफी ज़्यादा ही हैरान हो गया। पर हेजी कहती है कि वो कोई जूक नहीं कर रही है और उसे लगता है कि सायद वो भी उसे काफी पसंद करता है पर यह सुनते ही सौन अच्छाने की इतना ज़्यादा सर्प्राइज हो जाता है कि उसे मालूमी नहीं रहता कि वो हेजी से क्या कह रहा है और वो हेजी से कहने लगता है कि उसने उसके बारे में कभी असस सोचा ही नहीं और उसके मन में हेजी के लिए कोई feelings नहीं है सौन के इस जवाब को सुनते ही हेजी भी बहुत ही ज़्यादा embarrass हो जाती है इधर present में होंगजु के पोशने पर कि क्या सौन और उसका break up हो गया है हेजी उसे बताती है कि असल में वो दोनों date कर ही नहीं रहे थे और ना ही वो कोई relationship में थे हेजी कहती है कि उसने होंगजु से सिर्फ इसलिए जुड़ बोला था ताकि वो उसके लिए होयंग को खुद से दूर ना करे अब होंगजु के expression को change होते देख हेजी उसे कले लगा अगर कहने लगती है कि होयंग से ज़्यादा important उसके लिए होंगजु है अब कुछी देर बाद जैसे इखाना ready होता है वो दोनों भी अंदर पहुँच जाते हैं जहां हेजी और सौन के बीच एक awkward silence था यहीं पर होंगजु और हेजी दोनों हेजी की वही बात याद करने लगते हैं होंगजु को उसके पास आकर बैठने के लिए कहता है होंगजु भी मनी मन हेजी की उसी बात को याद कर रही थी कि सायद इस चीज की वज़े से उनका relationship change हो सकता है जिसके बाद वो सभी खाने से पहले enjoy करते वे selfie लेने लगते हैं इसी भी scene past में shift होता है और हमें दिखाये जाता है होंगजु को जो की टीवी पर कार्टून देख रही थी कि तभी उसके mom रेडियो कर बाहर आती है होंगजु उनके साथ चलने के लिए कहती है लेकिन उसकी mom उसे साथ ले जाने से बना कर देती है और उसके mom के घर से बाहर आते ही होंगजु भी उनके साथ जाने के लिए रोते रोते बाहर आ जाती है लेकिन उसके आने से पहले ही उसकी mom जा चुकी थी यह देखकर होंगजु रोने लगती है उसी समय उसके नजर एक pregnant lady पर पढ़ती है होंगजु उसे आंट बुलाकर कहने लगती है कि उसका कजन कब आयेगा वो लेडी भी होंगजु कुई एक एकर वहां से जाने लगती है कि उसका कजन बाद में आयेगा होंगजु उनके पीछे भी जैने को सैस करती है लेकिन वो भी बिना कोई जवाब दी वहाँ से चली जाती है इसी बीच वही सिन भी दिखाया जाता है जब जुनो को जाते वे देखकर हॉंग जु एरपोर्ट पर उसके पीछे पहुँच गई थी हॉंग जु से बात करने को सिस करती है लेकिन जब जुनो कोई जवाब नहीं देता तो अचानक हॉंग जु पूरे एरपोर्ट पर चिला कर उसे कहने लगती है कि अब जब वो यहां से जा रहा है तो वो दुबारा उसके सकल नहीं देखना चाती और वो उसके ड्रीम्स में भी अलाउट नहीं है उसी समय हुयंग भी वहां आ जाता है जिसे देखकर हॉंग जु काफी सर्प्राइज हो जाती है हॉंग जु उससे पूछने लगती है कि उसके ड्रीम में वो क्या कर रहा है हुयंग भी कहता है कि उसके रोमेंटिक लाइफ को रुइन होते देख उसे बहुत ही ज़्यादा खुजी हो रही है हुयंग को लगेज के साथ देख हॉंग जु से पूछने लगती है कि क्या वो वापे जा रहा है और हुयंग भी कहकर वाँ से जाने लगता है कि अब तो हुयंग भी उसे नहीं रोगेगी अब जैसे ही ड्रीम में अचानक ही हुयंग कहता है कि क्या उसे नहीं जाना चाहिए हुयंग जु हडबडाते वे उट जाती है नीन से जगते ही होंग जु कहने लगती है कि वो वैसे भी वापश जाने वाला है तो फिर उसे क्यों पूछ रहा है होंग जु ब्रेकफास्ट बनाने के लिए हेजी को जगने कोसिस करती है लेकिन वो देखती है कि हेजी तो वहाँ पर है ही नहीं जिसके बाद होंग जु किने के लगती है कि उनकी वज़े से कल रात उसे दीर तक जागना पड़ा पर सॉन कहता है कि उसे उसके दोस्तों के साथ काफी जादा मजा आया और उसने काफी जादा एंजॉइ किया एजी भी सॉन से कहने लगती है कि उन्हें फ्रिक्व Україं जाना चाहिए इसी बीच संग पिल और बीक वोग जो की हैंग ओवर की विज़े से बहुती बुरी कंडिसन में थे जैसी ही बीक वोग अपनी एक कॉल सुनता है अचाना कि उसके निद उड़ जाती है और ये कॉल थी हुयंग की मॉम की जिसे सुनते ही बीक वोग सौन को बागी सब लोगों को भी देखने लगती है पर हुयंग बताता है कि वो सब अपने काम के उज़े से सियोल वापस चले गए हैं और क्योंकि उन दोनों के पास टाइम है इसलिए वो दोनों ही यहाँ पर रुके हैं हुयंग भी हौंग जु को उसके साथ चलकर युएस ना जाए हुयंग भी मनीमन खुज होने लगता है हुयंग कहता है कि वो वैसे भी वापस नहीं जा रहा है यह सुनते ही हौंग जु कहती है कि वो अपनी बात से नहीं पलड़ सकता और उसे किस कर देती है इसी बीच हमें फिर सब वही एरपोर्ट वाला सीन दिखा जाता है लेकिन इस बार जुनो के प्रोस्पेक्टिव से जहां हुंग जु को आवाई लगाते देख जुनो मनीमन कहने लगता है कि वो जल्द ही एक अच्छी सी नोगल लिक कर वापस आएगा और उसे तब तक उसका वेट करने के लिए कहता है जुनो भी उसे छोड़कर जाते वे काफी जादर हो रहा था महीं प्रैजेंट में वो दोनों अभी भी किस कर रहे थे अब हुय हो उन्ग ने तो प्रामिस कर दिया था जिसके बाद Andrew को भी प्रामिस करने के लिए कि अब वो इस बात से नहीं मुकरेगी। साथ ही कहती है कि उन दोनों के बीच अचाना की चीज़े चेंज हो गई इस वज़े से वो थोड़ा अनकमफरटेबल थी हौंग जू कहती है कि वो दोनों पहले इतना क्लोज नहीं थे इस वज़े से इस सब क्या आदत पढ़ने में उसे थोड़ा टाइम लगेगा जिसके ने चीज़ को देख लेगा पर क्या वो उसे देख सकती है ये सुनकर होंग जू भी मनी मन काफी खुस होती है उसी समय बीकूख होयं को कॉल करता है लेकिन वो उसका कॉल नहीं उठाता वहीं दूसरी और बीकूख भी उसका कॉल ना उठाने के उज़े से काफी परिसान लग चाहता था अब नेक्स सीन में ही वो दोनों भी घर के लिए निकल जाते हैं और कुछी देर में जैसी हुँ दोनों घर पहुंचते हैं हॉंग जू के जाते देख होयं पूछने लगता है कि वो डिनर में क्या खाना पसंद करेगी हॉंग जू के कहने पर कि उसे भूद नही वो दोनों भी एक दूसरे को गोरी रहे थे कि उसी समय बीकुक भी वहाँ पहुँच जाता है और उन दोनों को continue करने के लिए कहता है अब नेक्स चीन में घर में आते ही बीकुक होयंग से कहने लगता है कि उसकी विस्पूरी हो गई है तो फिर वो उसका call क्यों नहीं उठा रहा था साथ ही उससे पूछने लगता है कि क्या वो सच में जॉब छोड़ने वाला है और होयंग के हां कहने पर बीकुक को उसे पिताता है कि उसके मॉम ने उसे call किया था बीकुक कहता है कि उसकी मॉम ने कहा है कि वो इस मैट्रूक अपने आप एंडल करेगी और इस बार हुएंग को बहुत ही जादा है लेकिन जब वो उसके बात नहीं सुनता तो हुएंग बीकुक के ओपर पानी डालना शुरू कर देता है और उसे बाहर जाने के लिए कहता है कि अब वो कुछ दिन इसी घर में रुखकर उसके ओपर नजर रखेगा अब सावर से बाहर आते हैं हुयंग देखता है कि बीकुक वहीं पर सोया हुआ है जिसके बाद हुयंग किचन में पहुंचता है जहां पर उसका फ्रेंड जोसेफ वीडियो कॉल पर उसका वेट कर रहा था जोसेफ उसे पूशने लगता है कि उसे क्या हो गया है लेकिन तभी जोसेफ कहने लगता है कि वो ये जानना चाहता है कि उसकी मौम इस बारे में क्या कहेंगी साथ ही वो कहता है कि वो इस चीज़ पर सत लगाना चाहता है कि वो अपनी मौम से 100% हारने वाला है कॉल कट होते ही हुयंग भी मन्हिमन सोचने लगता है कि सब को सिर्व उसकी मौम का ही आंसर जानना है जिसके बाद हुयंग हॉंग जू को मेसेज करता है और हॉंग जू कर रिपलाई आते ही वो उसे कॉल लगाता है और सिदे उसके रूम गयार जाने लगता है हुयंग के कहने पर कि वो उससे मिल ले के लिए उसके रूम में आ रहा है हॉंग जु पहले अपना हूलिया देखती है और फिर अचानिकी उसे कहने लगती है कि वो बस सब सुने वाली है क्योंकि वो बहुत टाइम से ट्रेपर नहीं गई थी और वो बहुत ही ज़्यादा थकी है अब हुयंग भी पहले तो उसके बात मान लेता है फिर अचानिकी उससे पूछने लगता है कि क्या उसने कभी उसे आईलाए क्यों कहा है ये सुनकर हॉंग जु बहुत ही ज़्यादा सरमा जाती है और कहने लगती है कि वो ये बात उसे पहले ही बता चुगा है लेकिन इसके बाद भी हुयंग बार बार उसे यही कहने लगता है जिससे हॉंग जु इतना ज़्यादा सर्माज आती है कि वो उसे गुट नाइट कहे कर फोन कट कर देती है सीन सिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्णिंग और दिखाया जाता है हुयंग कूग जो की बैट कर अपना काम कर रहा था कुछी देर बाद भी कुग भी वहाँ आकर होयंग से पूछने लगता है कि क्या वो रात बड़ से जाग रहा है और कहता है कि या तो अपनी मों के जासे काफी ज़्यादा डरा हुआ है या फिर वह बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है जिसके बाद भी कुग होयंग को होंग जु को भी ब्रेक्वास्ट पर बुलाने के लिए कहता है हो यंग होंग्जु को बिलाने के लिए कॉल करता है लेकिन उसे पता चलता है कि होंग्जु तो पहले ही हेजी के साथ सौपिंग करने के लिए निकल गई है ये सुनकर होयंग भी थोड़ा सर्प्राइज होता है और कहता है कि वो अभी सौपिंग के लिए नहीं जा सकती क्योंकि वो पूरी तरह सरी कवर नहीं हुई है पर होंग जू से साम को मिलने के लिए कहकर फोन कट कर देती है अब होंग जू के पूशने पर कि आज वो कहां कहां जाएंगे हेजी कहती है कि आज के उनके कोई भी प्लैन डेस्टनेशन नहीं है जिसके बाद हेजी उसे एक सौप पर ले जाती है जहां से वो सौन के लिए क्लोट्स खरीदने वाली थी ये देखकर होंग जू भी काफी सर्प्राइज हो जाती है अब नेक सीन में वो दोने एक ब्यूटी पार्लर में पहुँच जाते हैं जहां होंग जू होंग को जैसी मैसेज करने लगती है उसी समय होंग का कॉल आ जाता है होंग के पूशने पर कि क्या ओफ्री हो चुकी है होंग जू कहती है कि वो अभी हेजी के साथ ब्यूटी पार्लर आई है वहीं हेजी भी चिला कर होंग से कहने लगती है कि आज पूरा दिन होंग जू उसी के साथ रहने वाली है अब इदार हो यंग काम पे फोकस करने कोशिस तो करता है लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता और मनी मन सोचने लगता है कि वो दोनों पिछले 10 साल से हैंग आउट कर रहे हैं और क्या अज भी उन दोनों का साथ में जाना जिरूरी था सेंसिफ्ट होतार दिखाया जाता है संगपिल को जिसके एक्सप्रेशन से वो काफी ज़्यादा हैरान लग रहा था और ऐसा इसलिए था क्योंकि वो दोनों ही ड्रिंक करने के लिए उसी के रेश्टोरेंट पर पहुँच गए थी जहां नसे की हालत में वो दोनों ही एक दूसरी की तारीफे करना सुरू कर देते हैं और संगपिल से म्यूजिक बजवा कर रेश्टोरेंट में ही डांस करने लगते हैं संगपिल भी होंग जू से पोशने लगता है कि क्या उसने होयं को इस बारे में नहीं बताया जिस पर हेजी कहती है कि ये एक गर्ड्स नाइट है और आज वो होयं को नहीं बुलाएंगे इस बीच जैसे ही संगपिल जूनों को लेकर कुछ पोशने कोसिस करता है होंग जू से धक्का मार कर नीचे किरा देती है जूनों का नाम सुनते ही हेजी के भी एक्सप्रेसन तुरंट चेंज हो जाते हैं और वो होंग जू से पोशने लगती है कि आज इतने अच्छे दिन पर संगपिल ने जूनों की बात क्यों करी जिस पर होंग जू भी उसे कहने लगती है कि उसने गलत सुना है वहीं दूसरी और दिखाया जाता है होयं को जो की अभी भी होंग जू का ही वेट कर रहा था उसे होंग जू का मैसेज तो नहीं आता लेकिन संगपिल उनकी फोटो सेंड करके उसे कहता है कि उन दोनों की पार्टी अभी तक खतम नहीं हुई है अब नेक्स सिल में दिखाया जाता है होयं को जो बाहर कड़े होकर होंग जू का वेट करना सुरू कर देता है कुछी देर बाद होंग जू भी बीकूक के साथ वहां पहुँच जाती है जो की बहुत ही जदा नसे में था हुयंग के पूशने पर हौंग जू बताती है कि बीकुक उसे नसे की हालत में राष्टे में मिले हुयंग को देखते ही बीकुक भी कहने लगता है कि क्या वो उसी का वेट कर रहा था पर अचाना कि बीकुक अपना फून निकाल कर कहने लगता है कि वो किसी से बात कर रहा था और उसे ये बात खतम करनी होगी हौंग जू से नेक्स्ट बात करने के लिए कहती है लेकिन बीकुक उसकी बात नहीं सुनता और दुबारा से मिस बे को कॉल लगा देता है अब कॉल उठाते ही मिस बे बीकुक पर चिलाने लगती है कि उन्होंने उसे दुबारा कॉल करने से मना किया था पर बीकुक पूछने लगता है कि वो यही जानना चाता है कि क्या वो सचमोस का फर्स्ट लव है पर मिस बे उसके किसी भी बात का जवाब देने को रेडी नहीं होती और कहने लगती है कि अगर उसके साथ कोई है तो उससे बात कराने के लिए कहती है लेकिन बीक वुक तो अभी भी उससे यही जानना चाहता था कि क्या वही उसका फ़र्श लव है अब होंग जू के फोन उठाते ही मिस बे उसे बीक वुक को सेफली घर चोड़ने के लिए कहती है साथ ही कहती है कि वो पिछले दो घंटे से इस वैदर में बाहर गूम रहा है इसलिए वो उसे जल्दी से घर चोड़ दे और इतना कहते ही वो कॉल कट कर देती है हंग जू भी आवाज सुनकर सोचने लगती है कि ये आवाज को जानी पहचानी लग रही है फोन कटोने के बाद भी वो उससे बात करने को सिस करता है लेकिन जब कोई आवाज नहीं आती तो वो हंग जू से कहता है कि वो बहुत ही जादा क्यूरियस है और वो सिर्फ ये जानना चाता है कि 20 साल पहले उसने उससे इस तरह से डंप क्यों किया था जिस पर हंग जू भी कोई जवाब नहीं दे पाती बीक वो को इतना अपसेट देखकर हुएंग भी उससे अपने पिट पर बिठा कर अंदर ले जाने लगता है हंग जू कहने लगती है कि उस लेडी को भी उनकी बहुत ही ज़ादा चिंता हो रही थी इसी बीच बीक वो क हंग जू से कहने लगता है कि जैसे उसने पहले भी बताया था कि फर्स लग एक फ्रोजन फूड की तरह होता है जिसे बाहर निकालते ही वो पिखल जाता है और कहता है कि हंग जू के मैटर भी सेम है और उसका फर्स लग भी पिखल चुगा है और बांग जूनों के लिए उसका फर्स लग भी खतम हो चुगा है साथी कहता है कि इस दुनिया में और भी काफी सारे लड़के हैं और हुयंग को पगड़ कर होंगजी को उसके बारे में सोचने के इसे कहता है पर बातों ही बातों में ब्गुब जैसे कहता है कि होंग यूएस इसलिए नहीं जा रहा है क्योंकि वो अपनी मम से बहुत जादा डरता है हू यंग भी को को हें पर नीचे फैक कर हौंग जू को अपने साथ लेकर पाहर भाग जाता है हौंग जू के कहने पर कि वो ऐसा नहीं कर सकते हू यंग उससे कहने लगता है कि उन्होंने दिन पर से एक दूसरे को नहीं देखा है और इतना सुनते ही हूंग जू दोड़ कर गाड़ी में जाकर अपने बाल चेक करने लगती है हुयंग के पोशने पर कि क्या उसने अपने बालों पर कुछ कराया है हूंग जू थोड़ा अपसे टोकर कहने लगती है कि वो अपने बाल उसे दिखाना चाती थी लेकिन जल्दी अब उसके बाल दुबारा से नॉर्मल हो जाएंगे यह सुनते ही हूंग भी हूंग जू को कहने लगता है कि अभी देर नहीं हुई है और वो उसे वहीं पर खड़ा करके उसके बालों को निहारने लगता है वहीं दूसरी और बेकोक अभी भी मिस बे के बारे में सोच सोच कर रो रहा था अब सेन सिफ्ट होता है नेक्ट मॉर्निंग जहां हौंग जू और हो यंग दोनों ही अपने डेट के लिए तयार होना सुरू कर देते हैं वहीं इसी बीच दिखाया जाता है हेजी को जो कि अपने नहें ट्रेकिंग की ड्रेस पहन कर तयार हो रही थी हेजी तयार होकर बहुत ही एक्साइटेड होकर जैसे अपने फादर के पास महुचती है उसे पता चलता है कि उसके फादर तो आज ट्रेकिंग पर जा ही नहीं रहे हैं उसके पूछने पर कि वो तो हर संडे को ट्रेकिंग पर जाते थे उसके फादर बताते हैं कि सौन बहुत ही ज़्यादा बिमार है इसलिए वो आज नहीं जाएंगे ये सुनता ही हेजी भी कहने लगती है कि वो सौन को हमेसा बहुत ही ज़्यादा परिसान करते हैं और वो इसी वज़े से बिमार हो गया अब बातों ही बातों में उसके फादर कहने लगते हैं कि सौन उसका future son-in-law है हेजी की पूछने पर कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं उसके फादर कहने लगते हैं कि अब वो दोनों बड़ी हो गई हैं इसलिए उनकी बात पर इतना ध्यार नहीं देती लेकिन जब उसके मौम गोमने के लिए बाहर चली गई थी और वो बहुत ही ज़्यादा केले थे ऐसे में सिर्फ son-in था जो उनका best friend बना साथ ही वो हेजी से कहने लगते हैं कि उन्हें son-in को किस दिन डिनर पर बलाना चाहिए जिस दिन उसकी बड़ी बहन का off हो ये बात सुनते ही हेजी भी मुस्कुराते वे कहने लगती है कि वैसे वो भी यहां पर मौझूद है साथ ही कहती है कि वो और Mr. Son बहुत ही ज़्यादा close है इतना सुनते ही उसके फादर उस पर जूर जूर से हजना शुरू कर देते हैं और कहने लगते हैं कि वो किस बारे में बात कर रही है और सायद हो इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा जलिस फिल कर रही है कि वो मिश्टर सौन की डेटिंग उसकी बड़ी बहन के साथ फिक्स कर रहे हैं उन्हें इतना ज़्यादा हस्ते वे देखकर हेजी भी उने कोई जवाब तो नहीं दे पाती लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेट हो जाती है और वापस से अपने रूम में चली जाती है अब सीन सिफ्ट होता है जहां वो दोनों ही बड़े एकसाइटेड होकर जैसे ही तयार होकर बाहर आते हैं वो एक दूसरे को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुस हो जाते हैं लेकिन उसी समय हेजी को वहाँ पर बैठा देख वो खुस होने से ज़्यादा सर्प्राइज हो जाते हैं जिसके नेक सीन में ही वो सभी एक रेश्टराइट में पहुँच जाते हैं वो दोनों जैसी ओर ले जाते हैं हुयंग रेश्टराइट में उसका हाथ पकड़ लेता है हांग जू हाच छुटाने को सिस करती है लेकिन हुयंग उसका हाथ नहीं छोड़ता टेबल तक जाने तक भी हुयंग उसका हाथ नहीं छोड़ता जैसे देखकर हेजी भी काफी सर्प्राइज हो जाती है ह हेजी कहने लगती है कि उन्हें एक साथ देखकर अब उसे और भी ज़्यादा बुरा लग रहा है और वो इस समय बहुत ही ज़्यादा जेलस फिल कर रही है हंग जुके पूशने पर कि सौन इस समय कैसा है हेजी कहती है कि उसने उसे मैसेज किया था लेकिन उसने अभी तक उस करने लगता है पर फिर अचानक कि उसे डिलेट करके एक बड़ा ही अंसेंसिटीव इसा मेसेज बेज देता है पर उसी समय अचानक से उसके डूर पर कोई आ जाता है इधर हेजी भी अचानक कि उन दोनों से पूशने लगती है कि क्या वो सौन के लिए सूटेबल नहीं है जि इसके एकले ही पल हॉंग जू उसे सोन से जाकर मिलने के लिए कियाती है। हेजी के कहने पर कि वो admit नहीं है तो बहला ऐसे में जाकर क्यों मिलेगी। जिस पर होंग जू कहती है कि जब उसके पैर में चोड़ लगी थी और होंग उसके लिए खाना लाया था उसे बहुत जादा अच्छा लगा था यह सुनते ही वो दोनों भी उसे टीज करने लगते हैं पर फिर भी हैजी कहने लगती है कि वो इस ड्रेस में उससे मिलने नहीं जा सकती अब नेक सिर्ण में ही उस बी गाड़ी लेकर सोनक अपार्टमेट के बाहर पहुंच जाते हैं जहां पर ही जी और हॉंग जू दोनों नहीं आपस में ड्रेस चेंज कर ली थी हॉंग जू कहती है कि उसे सोनक के लिए कुछ अच्छा सा लेकर जाना चाहिए पर हैं जोसे पहले वापस जाकर ड्रेस चेंज करने के लिए कहती है कि उसे भी सुन्दर लगना है और वो इस ड्रेस में नहीं जा सकती दूसरी और दिखाये जाता है सौन को जो कि अपनी मॉम को ड्रॉप करने के लिए बाहर आता है उसकी मॉम भी Sonne के अकले रहने की वज़े से उसे एक गुल्फिंड बनाने के लिए कहने लगती है Sonne कहता है कि वो अकले मैनेज कर सकता है और उसे गुल्फिंड की जरुरत नहीं है सौन अपनी मॉम को वहीं पर छोड़ कर जैसे ही टेक्सी लेने जाता है उसी समय हेजी भी वहाँ पहुँच जाती है जो आती ही सौन से उसकी तवित के बारे में पूशने लगती है और उसे सैलेड भी देने लगती है पर उसी समय सौन की मॉम भी वहाँ पहुच जाती है और हेजी और सौन की सेटिंग राने लगती है वो हेजी से पूछने लगती है कि उसकी एज क्या है साथ ही उसकी साधी के बारे में भी पूछने लगती है इस चीज से सौन भी थोड़ा इरिटेट होकर अपनी मौम को जबरदस्तिक गाड़े में बढ़ता है पर फिर भी जब उसकी मौम जाने को तयार नहीं होती, तो सौन अचाना ही कहता है, कि हहजी का उसके साथ कोई लेना तेना नहीं है, और जैसा वो सोच रही है, वैसा कुछ भी नहीं है, अब सौन तो यह कह देता है, लेकिन यह सुनकर हेजी थोड़ा बुरा फिल करती है, वहीं सौन की मौम भी हेजी से माफ़े मांगने लगती है कि बिना जाने ही ना जाने उन्होंने हेजी से क्या क्या कह दिया सौन भी अपनी मौम की तरफ से हेजी से माफ़े मांगने लगता है लेकिन तव्यत खराब होने के वज़े से जैसे वो नीचे किरने लगता है हेजी उसे पकड़ लेती है लेकिन सौन फिर से हेजी वो खुद से पीछे कर देता है अब इस चीज से हेजी को इतना ज्यादा बुरा लगता है कि वो सौन को कहने लगती है कि उसे माफे मागने की जरूरत नहीं है साथ ही कहती है कि उसे यहाँ पर आना ही नहीं चाहिए था जब सौन को ऐसा लगता है कि उसका हेजी के साथ कुछ लेना देना ही नहीं है सौन भी हेजी के लिए टेक्सिर को अनिक कोसिस करता है लेकिन हेजी उसे भी मना करके वहाँ से चली जाती है हेजी इस चीज़ से बहुत ही जाता इपसेट होकर कुछ दूरी पर जाकर बैठ जाती है सीन सिफ्ट होता कर दिखाया जाता है हेजी के फादर को जो कि उसके रूम में जाते ही चौप जाते हैं क्योंकि हेजी ने अपने रूंग का सारा समान इधरोदर फैलाया हुआ था वो अभी ये सब कुछ देखी रहे थी कि उसे समय को उनके डोर पर आता है और ये कोई और नहीं बलगे जूनो था जो अंदर आते ही वहाँ पर फ्रेंस में लगी सभी फोटोज देखने लगते हैं उन्ही फोटोज के बीच उसे हेजी के फादर और हुजन के भी एक फोटो दिख जाती है जिसे देखकर अचानी के उसके एक्स्प्रेसिन चेंज हो जाते है अब नेक सीन में ही वो हेजी के फादर के साथ बैट कर ड्रिंक करना सुरू कर देता है जहां हेजी के फादर ने उसे ड्रिंक करने के लिए इन्वाइट किया था अब कुछी देर बाद हेजी के फादर जुनों से कहने रगते हैं कि लास्ट टाइम उसकी आंट के यहां होने के वज़े से उन्होंने इस मैटर को नहीं उठाया था लेकिन जब बिना कुछ कहे अबरोड चला गया था तो उन सब को उसकी काफी चिंता हो रही थी लेकिन उसे सही सलामत वापस देखकर वो सभी काफी जादा खुस हैं यह सुनकर जुनों भी थोड़ा खुस हो जाता है लेकिन तभी ही जी के फादर कहते हैं कि वो सभी उसके लिए खुस हैं लेकिन वो उसे हॉंग जु से दूर रहनी की एडवाईज देते हैं। जुनों उने एक्स्प्लेन करने की कोसिस करता है लेकिन हीजी की फादर कहते हैं कि वो हॉंग जु को बिना कुछ कही ही अबरॉड चला गया था। अगर उसने जाने से पहले हॉंग जु के साथ ब्रेक अप किया होता या फिर उसके आने तक का उसे वेट करने के लिए कहा होता तो वो फिर भी उसे एक बार को माफ कर देते लेकिन वो हॉंग जु से बिना कुछ कही अबरॉड चला गया था। और उसके वज़े से हॉंग जु का न चाने क्या क्या जेलना पड़ा। जो उसे इतना पसंद करता है। यह सुनकर हुयंग भी हसने लगता है। हॉंग जु कहती है कि उसने ऐसा तो कोई फ़नी क्वेशन नहीं किया। हुयंग कहने लगता है कि वो उसे सोच कर बताएगा। और सोचते वे भी वो मनी मन हसने लगता है। अब जब हुयंग उसके स लेकिन जब भी उसका नाम पुकारती है और जब तक उसे इस चीर का एहसास हुआ तब उसे फता चला कि सायad वो हॉंग्चू को बहुत ज़्ला पसंद करता है फ्यू यंग की बाते सुनकर हॉंग्चू भी बहुत ज़्ला करिब खीज लेता है। लेकिन उसी समय उसे बीकू का काल आजाता है, लेकिन वो बीकू का कॉल नहीं उठाता, जिस पर ना चाते वेड़ बीकू को हउंग्जू को काल करना पड़ता है, और हंग्जू के कॉल उठाते ही बीकू कहता है कि ये एक एमरजेंसी है, अब न exceptions में ही वो दोनों सीधे अप पुर्णे सामान में से अपना वही करियार गोल निकालती है जिसे देखकर फूयंग के बारे में सोचते ही उसकी हार्टबिट बढ़ जाती है और उसे पास्ट का वही सीन याद आता है जब गड़े में फशे होने पर हूयंग के नजदिक आने पर उसकी हारटबिट बहुत ही थी और हांग जू कहने लगती है कि उसने पास्ट में भी यही चीज फिल की थी सी इन सिफ्ट वतार हमें दिखाया जाता है हुयंग को जो की अपनी मौम से मिलने के लिए पहुँच गया था अपनी मौम से मिलते ही हुयंग उनसे माफ़े मांगता है कि उन्हें बिना बताए ही उसने इतना बड़ा decision ले लिया पर उसकी माम कहती है कि अभी तक कुछ भी finalize नहीं हुआ है उसकी माम कहती है कि वो भी उसी की तरह यहां पर सिर्फ fresh air लेने आई है वो यहां के कहने पर कि वो चाहता है कि वो बिना किसी problem के उसका resignation process करें उसकी माम कहने लगती है कि बच्पन से उसने कोई भी trouble create नहीं किया तो अब वो ऐसा क्यों कर रहा है वो यहां कहता है कि आज तक उसके सबी decision उसकी माम ने लिए क्योंकि उसे यकिन था कि वो decision उसके लिए best होंगे लेकिन चाहे अपसे best हों या नहीं अपने सारे decision वो खुद करना चाहता है और वो बिना किसी problem के अपना resign देना चाहता है लेकिन उसकी माम उसे कहकर चली जाती है कि वो अभी बहुत ही जादा ठकी हुई है और इस बारे में वो लोग कल बात करेंगे सेंस इप्ट होता है next day जहां हेजी अपने स्कूल पहुँच गई थी जहां वही टीचर उसके बालों को देखकर हेजी को टीज करने कोसिस करती है कि कोई भी आत्मी लड़कियों के हेरिस्टाइल को याद नहीं रखता पर हेजी कहती है कि उसे तो अपने हेरिस्टाइल याद है और कहने लगती है कि वो तो इस बारे में सोच रही है कि उसे कल कौन सा हेरिस्टाइल रखना चाहिए जिसके बाद हेजी एक बैक उठाकर सौन के टेबल के पास रख देती है अब कुछी देर बाद सौन भी आफिस पहुँच जाता है जहां वो वही बैक देकर काफी सर्प्राइज हो जाता है और जब उसके अंदर वो वही सूस देखता है जो उसने हेजी को दिये थे वो और भी जादा सर्प्राइज हो जाता है क्योंकि सूस के साथ साथ हेजी ने उसमे एक नोट रखा था और आज तक उसे उसकी हल्प करने के लिए ठैंक्स कहा था ये पढ़कर वो भी काफी सर्प्राइज हो जाता है और नेक सीन में वो वही सूस पहन कर बच्चों के साथ ग्राउंड में दौर लगाना सुरू कर देता है दूसरे वर दिखाया चाता है हॉंग जू को जो कि अपने उसी प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए तैयार होकर जाने लगती है पर ओफिस जाने से पहले वो हुयंग से मिलने के लिए डूर बेल बजाती है लेकिन जब बाहर नहीं आता तो वो सोचने लगती है कि क्या लाश नैट हुयंग वापस नहीं आया था पर उसी समय उसे हुयंग का कौल आ जाता है जो उसे आज रात उनके मिलने का प्लैन याद दिलाता है हुयंग खुद से कहने लगता है कि वो हौंग जु को उसके ओफिस डॉप करना चाता था उसी समय हुयंग की मौम भी वहाँ आ जाती है और उसे साथ चलने के लिए कहती है अपने एक सीन में ही वो दोनों अपने आफिस के लिए निकल जाते हैं जहां जाते हैं अचानक हुयंग की मौम की नजर हौंग जु पर पढ़ जाती है जो कि बसे स्टैंड पर बैठी हुई थी जिसे देखती ही उसकी मौम कहने लगती है कि अभी भी कुछ नहीं बदला है और सारी चीजें वो देखकर पहचान सकती है और हसल में सायद उसकी मौम सियोल के बारे में नहीं बलकि हौंग जु के बारे में ही बात कर रही थी साथ ही उसके मौम कहती है कि इसी वज़े से वो कोरिया को हेट करती है वहीं दूसरी और हॉंग जू मन ही मन सूच रही थी कि होयंग ने उसके कॉशन को डिफ्लेक्ट करने के कोशिस की है और सायद वो उससे कुछ छपा रहा है पर तभी कहती है कि अभी इस बारे में सोचने का समय नहीं है और उससे पहले उसे कुछ और प्रॉब्लम्स को हैंडल करना है दूसरी और दिखाये जाता है सौन को जो कि हेजी से माफिय मांगने की पूरी प्रिप्रेशन करता है लेकिन वो उसके पास पहुँच पाता उससे पहले ही कुछ स्टूडेंट्स उसके पास आ जाती है अभ हेजी उन स्टूडेंट को प्रॉब्लम का सॉल्यूसन बताने लगती है वहीं सोन वहीं पर बैटकर उसे देखने लगता है अभ हेजी के बाहर जाते ही सोन जो उसके पीछे पीछे बाहर पहुच जाता है लेकिन उसके पास जाते ही वो फिर से भूल जाता है कि उसे क्या कहना है और वो हेजी से कहने लगता है कि क्या वो कल के लिए उससे माफी मंगना चाती है ये सुनकर हेज भी काफी सौक हो जाती है और कहने लगती है कि उसने इस चीज के बारे में कल माफी माफी मांग ली थी और क्या कल की माफी भी उसके लिए काफी नहीं है सौन भी उसे चीजे कलियर कर पाता है उससे पहले ही बैल बच जाती है और हेजी भी उसे कहकर वहाँ से बहुत ही अफसेट होकर चली जाती है कि अब से वो उसे परिसान नहीं करेगी और इस सब चीज की वज़े से सोन भी बहुत ही जादा सौक हो जाता है सीन सिफ्ट अथर हमें दिखाया जाता है होंग जू को जू की जुनो के अपार्टमेंट में पहुँच चुकी थी होंग जू जू के साथ बहुत ही फॉर्मिली बिहेव करती है अब अंदर जाते ही जूनो होंग जू के लिए कॉफे बनाने लगता है टेबल के पास जाते ही होंग जू देखती है कि उसके सभी लेटर्स वहीं पर रखे हैं लेकिन होंग जू को उने देखकर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता यहीं पर पता चलता है कि वो सभी लेटर्स जूनों नहीं वहीं पर रखे हैं साथ ही उसने टेवल पर हॉंग जू की फेवरेट बुक्स रखी थी और उसने अपनी और हॉंग जू की सभी फोटोस भी वहीं पर लगाई हुई थी और वो ये सब कुछ हॉंग जू को वापस पाने के लिए कर रहा था नेक्सिन में दिखाया जाता है बीकुक को जो कि अपने सभी इंप्लोईस की मीटिंग ले रहा था और कहता है कि सिर्फ CEO यहाँ पर चेक करने के लिए आ रही है इसलिए उन्हें पैनिक होने की जरूत नहीं है जिबकि उन सम्में सबसे ज़्यादा पैनिक हो खुद था तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करेंगी वो यह अंग भी कहता है कि वो यह सब को संभाल लेगा दूसरे और दिखाये जाता है हंग्जु को जो कि पहले से प्रिपेर्ड स्क्रिप्ट जुनो को पढ़ने के लिए कहती है जुनो कहता है कि उसने सब उस पहले से तयार कर लिया है और उनके पास अभी काफी टाइम बचा है जुनो कहती है कि पास्ट का ही एक सीन था जिसे वो अपनी एनिमेटेड इस्टोरी में डालना चाहती थी और उसने सीन को भी इसी स्क्रिप्ट में एड़ कर दिया है साथ ही होंग्जु कहती है कि अगर वो इस स्क्रिप्ट में कुछ एड़ कराना चाहते है या फिर उसमें कुछ चेंजिस करवाना चाहते है तो वो उसे इन्फरम कर सकते है जुनों भी काफी खुजो रहा था लेकिन तभी हॉंग जु कहती है कि उसने इसी स्क्रिप्पर अपना काम पुरा कर दिया है और अब वो इस प्रोजक्ट पर आगे काम नहीं कर सकती और वो इस प्रोजक्ट को छोड़ रही है ये सुनकर जुनों भी बहुत ही ज़ादा सौक हो जाता है वहीं दूसरी और दिखाये जाता है उन तीनों को जहां हुयंग की मौम अचानक की बेकुक से उसी घर के बारे में बात करने लगती है बेकुक कहता है कि वो घर अभी खाली नहीं है और वहाँ पर उनका किरायदार है जिस पर हुयंग की मौम उसे ओफिस के नजदी कोई होटल डूनने के लिए कहती है साथ ही कहती है कि वो कुछ टाइम अप कोरिया में ही रहने वाली है बेकुक के पूछने पर कि वो यहाँ पर क्यो रहेगी वो कहने लगती है कि वो कुछ टाइम के लिए कोरिया ब्रांच में इंस्पैक्शन के लिए आई है यह सुनकर हुएंग भी कहने लगता है कि अगर यह सब कुछ हूँ उसकी वजए से कर रही है तो उनकी यह सब कुछ करने के बाद भी उसका डिसीजन चेंज नहीं होगा जिसपर उसकी मौम कहती है कि डिसीजन तो उनका भी चेंज नहीं होगा और वो अकेले यहाँ से वापस नहीं जाने वाली है वहीं दूसरी और हॉंग जू भी वो स्क्रिप्ट उसे देकर वहाँ से जाने लगती है पर तभी अच्छाना कि जुनो को पैनिक अटायक आने लगता है हॉंग जू उससे इस बारे में पूछने कोसिस करती है लेकिन जुनो उसे उससे दूर रहने के लिए कहता है पास्ट में दुबारा से उसी सेंग पर पहुँच जाते हैं जहां पर हॉंग और हॉंग जू दोनों बसे स्टैन पर खड़े हुए थे और हसल में ये सारी चीजे हॉंग की मॉम भी वहीं गाड़ी से बैठकर देख रही थी और उन्होंने भी देख लिया था कि हॉंग का सारा ध्यान हॉंग जू पर ही है अब हॉंग जू के महाँ पहुचने से पहले ही हॉंग तो वहाँ चला गया था लेकिन उसी समय हॉंग की मॉम वहाँ आ गई थी वो वही बैग देखकर हॉंग जू से पोशने लगती है कि क्या ये उसका है हॉंग जू भी उसे उठाकर देखती है तो उसके अंदर उसके सबी फेवरेट कार्टोंस की सीडीज थी होंग जू कहने लगती है कि ये बैग उसका नहीं है लेकिन ये सबी कार्टून्स उसके फेवरेट हैं ये देखकर होयंग की माम कहने लगती है कि उसे मालूम नहीं था कि होयंग क्यूट लड़कों के लिए ऐसा भी कर सकता है होंग जू उनकी कोई बात नहीं समझ पा रही थी जिसके बाद उसके मॉम वो बैग होंग जू से वापस ले लेती है और होंग जू भी वो बैग वार रकर चली जाती है पाट सिस्टीन की सुरुवात में हमें वही सीन दिखाया जाता है जहां जूनो को अचानक से पैनिक अटेक आने के वज़े से वो नीचे गिर गया था ये देखकर जैसे ही होंग जू उससे पूछने लगती है कि क्या उसकी तरवियत खराब है जूनो कहने लगता है कि अगर उसे कहेगा कि वो बहुत ही जादा विमार है और इसी वज़े से उसे छोड़ कर फॉरें गया था तो क्या वो उसे वापस से अपना लेगी पर होंग जू उसे कोई जवाब नहीं देती पर तभी जूनो अचानक से उसे गले लगा लेता है और रोते वे उसे कहने लगता है कि वो उस समय इतना ज़्यादा विमार था किन्हों वो लिखते वे उसके हाथ कापते थे और वो एक सब्द में नहीं लिख पाता था साथ ही कहता है कि होंग जू को एरपोर्ट पर रोते वे इस तरगे से छोड़ कर जाने पर उसे उससे भी ज़्यादा बुरा लगा था पर होंग जू फिर भी उसकी बाद का कोई जवाब नहीं देती और उसे लाकर पानी देती है होंग जू जैसे ही जाने लगती है जूनों उसका हाथ पकड़ कर कहने लगता है कि वो दोनों एक दूसरे को काफी समय से जानते हैं और वो दोनों ही एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं साथी कहता है कि अलग होने के बाद भी वो उसके लिए वही फील करता है और उसे उम्मीद है कि हॉंग जू भी उसके लिए वही फील करती होगी जिस पर हॉंग जू अपना हाथ छुटा कर उसे कहती है कि वो उसके फ्रेरंड मिश्टर जू को कॉल करके यहाँ पर आने के लि कि अब तक उसे छोड़कर जाने वालों के अपने खुद के कुछ रीजन्स थे और इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी जुनू होंग जु को समझाने की कोशिस करता है लेकिन तबी होंग जु से कहती है कि वो एक बात और क्लियर कर देना चाहती है कि वो किसी और को पसंद करती है साथी कहती है कि उसके रीजन बताने के बाद से अब सायद वो उस आदमी को और भी ज़्यादा पसंद करने लगेगी और ये कहकर हॉंग जुआं से चली जाती है जुनों भी इस सब की वज़े से बहुत ही ज़्यादा एमोशनल हो जाता है दूसरी और दिखाया जाता है हुयं को जो कि अपनी मॉम की उसी बात से काफी सौक लग रहा था जब उसकी मॉम ने कहा था कि वो वापस तो यहां से अकेले नहीं जाने वाली है यह सुनते ही हुयं भी उन्हें कहने लगता है कि अगर वो सच में यहीं चाती है तो वो भी उनके लिए ट्रबल क्रियेट करने में अपना 100% देगा और यह कहकर वहां से चला जाता है बीग बुग भी यह सुनकर काफी ज़्यादा सौक हो जाता है और उसकी मॉम से कहने लगता है कि हुयं अपनी हरकुत से आजकर उसे काफी ज़्यादा सर्प्राइस कर रहा है और कहने लगता है कि क्या हुयं अचानक से चेंज हुआ है या वो हमेशा से ही अपनी इस परसनेलिटी को चुपा रहा था हुयंग की मौम भी उसकी बातों से काफी जादा सौग लग रही थी जिसके बाद हुयंग भी अपनी गाड़ी लेकर ये सब सूस्ते वे निकल जाता है दोस्य और दिखाया जाता है हॉंग जुगो जो कि मिस बे के पास पहुचकर उन्हें कह देती है कि वो इस प्रोजेक्ट से स्टैब डाउन कर रही है और अब वो इस प्रोजेक्ट पर काम नहीं कर सकती मिस बे उससी चीज का रिजन पूछती है जिस पर हौंग जु कहती है कि वो अपनी परस्नल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों का लग नहीं रख पाएगी और यही रिजन है कि वो इस प्रोजेक्ट पर अब काम नहीं कर सकती मिस बे बी उसका रिजन सुनते ही तुरंट इस चीज के लिए एगडी हो जाती है और कहने लगती है कि वो उस चीज के लिए फोर्स नहीं कर सकती लेकिन होंग्जू के जाने से पहले वो एक फाइल से उसी स्क्रिप्ट निकाल कर देती है अब नेक्सीन में होंग्जू वास्रूम में जाकर उसी स्क्रिप्ट को देखने लगती है और असल में यह भही स्क्रिप्ट थी जिसे लेकर वो पहली बार मिजबे के पास इंट्रिवी देने के लिए आई थी और पास्ट में होंग जु को इतना ज़्यादा एक्साइटेड देखकर और उसके इसी स्क्रिप्ट के वजए से मिजबे ने उसे सेलेक्ट कर लिया था और उन्होंने अभी तक उसके इस प्रपोजल को भी अपने पास ही रखा था हॉंग जु भी यह आद करके मनी मनी स्माइल करती है और फिर उस प्रपोजल को वहीं पर फैक कर चली जाती है अब नेक्स इन में दिखाये जाता है हॉंग जु को जो कि खाने का काफी सारा जमान लेकर टेबल के उपर ही लेटी हुई थी और बगल के टेबल पर बैठे वे कुछ स्कूल स्टूडन्स को ही देख रही थी उनकी बाते सुनकर हॉंग जु अचानक ही कहने लगती है कि वो लोग बहुत ही जादा लगी है वो सुबह से साम तक अपने फ्रेंड्स के साथ रह सकते हैं और जब चाहें तब सो भी सकते हैं उसके बाते सुनकर एक लड़की जैसे उससे बात करने कोसिस करती है दूसरा लड़का कहता है कि उससे बात नहीं करनी चाहिए और वो काफी ज़्यादा वियर्ड लग रही है ये सुनते ही हॉंग जू उस लड़के से पोशने लगती है कि वो उसे कहां से वियर्ड लग रही है और क्या हो सिर्फ इस वजे से वियर्ड है कि उसने एक बिमार आदमी से चिला कर बात करी या फिर उसने एक अपॉर्चुनिटी को गवा दिया और जैसे ही वो उन स्टुडेंट्स के और बढ़ती है वो उसे डर कर वाँ से भाग जाते है अब हॉंग जू जैसे ही दुबारा से अपने टेबल पर लेटती है उसी समय हुईंग भी वहाँ पहुंच जाता है जिसे देखते ही हॉंग जू उसे वहीं पर रुखने के लिए कहती है और अगले ही पल दोड़ते वी जाकर उसके गले लग जाती है हौंग्जु कहने लगती है कि उसे आने में काफी ज़ादा लेट लगी साथी कहने लगती है कि आज वो सब कुछ वही करेगी जो उसका मन कहेगा अब नैक सीन में हौंग्जु एक कारगेट में जाकर बाइक चलाना शुरू कर देती है जहां हुयंग को उसके पीछे बैठा देखकर सभी लोग भी उन्हीं देख रहे थे उसी समय जैसे एक आदमी आकर कहता है कि वो दोनों एक बाइक पर नहीं बैठ सकते वो दोनों तुरंत वहाँ से भाग जाते हैं जिसके बाद हुंग जू उसे एक सुटिंग गेम के पास लेकर पहुँच जाती है वो दोनों ही एक जॉंबी किलर गेम खेलना सुरू कर देते हैं लेकिन हुयंग के बार-बार मरने की वज़े से उनका गेम ओवर हो रहा था और यह देखकर हुंग जू बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रही थी अब कुछ देर खेलने के बाद वो दोनों ही एक छोटे केरियो के में पहुँच जाते हैं जहां हुंग जू अपने आज के पूरे बितेवे दिन के बारे में ही गाना गा रही थी थोड़ी दिर बाद हुयंग भी उसका गाना रोग देती है और फिर हुंग जू के कहने पर हुयंग भी गाना गाने लगता है और हुयंग के गाना गाते वे वो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे थी अब घर जाते हुए होंग जु कहने लगती है कि आज उन्होंने आर्गेट में काफी ज़्यादा पैसे खर्च कर दिये होयंग कहता है कि ये सभी सोजे से हुआ है क्योंकि महंगाई काफी ज़्यादा बढ़ गई है पर हॉंग्जु कहती है कि वो गेम्स में बहुत ही बुरा है और इसी वज़े से उन्हें एक्स्टा पैसे खर्च करने पड़े हॉंग्जु को खुश देखकर हॉयंग भी कहने लगता है कि वो भी आज आरगेट जाना चाहता था क्योंकि वो दोनों आज सेम बूट में थे हॉंग्जु उस से पुशने लगती है कि क्या वो किसी चीज से STRESS था और उसे तो यकीनी नहीं हो रहा है कि हूयंग को जाब के वज़े से STRESS हो सकता है यह सुनते ही हूयंग जैसे ही कहता है कि इसी वज़े से उसने अमनी जाब क्विट कर दी है हौंग जू उसका हाथ पकड़ कर गुमा देती है और उसे पूछने लगती है कि उसने जॉब क्विट क्यों की और कहीं उसने जॉब इस वज़े से तो क्विट नहीं की क्योंकि उसने उसे यूए जाने से मना किया था पर हुयंग कहता है कि उसे इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है और उसे सिर्फ उसके ओपर भरोसा करने के लिए कहता है हौंग जु भी कहने लगती है कि आज से वो सिर्फ उसी के ओपर भरोसा करेगी सेन सिफ्ट होता और हमें दिखाए जाता है हॉंग जू को जो कि अपने घर में बैट कर हेजी से ही बाते कर रही थी और कह रही थी कि इस सब में हुयंग की ही गलती है क्योंकि ये रिजेक्ट होने के बाद ही उसे हुयंग काफी ज़्यादा पसंद आने लगा साथी कहती है कि हेजी नहीं उसे कहा था कि उसकी काफी बिक चैस्ट है और उसका दिल भी काफी बड़ा है और सायद इसी वजे से उसे हुयं इतना पसंद आने लगा वहीं हेजी पास्ट का वही इंसिडेंट याद करके होंग जु को कहने लगती है कि उसे वहाँ जाने से रोकना चाहिए था पर होंग जु कहती है कि वो उसे बहुत ही ज़्यादा खुश लग रही थी इस वज़े से उसने उसे नहीं रोका यह याद करके हेजी कहने लगती है कि वो काफी जादर elite feel कर रही है क्योंकि एक आदमी के चकर में वो अपने पुराने सारे rule और regulation बदलने वाली थी जिस पर हॉंग्जु भी कहने लगती है कि उसे अब किसी एक अच्छे सादमी को date करना चाहिए पर हेजी काफी irritate होकर चिलाकर कहने लगती है कि वो update नहीं करना चाहती और बस वो अपनी job पर ही focus करेगी हेजी की ये सारी बाते पार्क में खड़े सबी लोग भी सुन लेते हैं वही होंग्जु की बाते सुनकर हेजी कहने लगती है कि वो अब काफी बदल गई है पर होंग्जु कहती है कि वो बदली नहीं है बलकि वापस अपने पुराने self में आ गई है हेजी भी ये कहकर उसका phone cut कर देती है कि वो उसे काफी jealous feel कर रही है जिसके बाद है जी अपने वही ट्रेकिंग के सूज देखकर कहने लगती है कि उसके ट्रेकिंग के सूज काफी अच्छे हैं और उन्हें वो ट्रेकिंग के अलावा भी यूज कर सकती है पर कुछ दूर जाते ही वो फिर से उनी जूतों को दूर फैक देती है और कहने लगती है कि आके वो उस आदमे के बारे में इतना क्यों सोच रही है वहीं दूसरी और हॉंग जू भी जुनों की उसी बुक का प्रपोजल भी डिलेट कर देती है साथ ही उससे रिलेटेट सारी बुक्स भी लागर घर से बाहर रख देती है अब सीन सिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग जहां हुयंग सुबह सुबह मॉर्निंग वाक के लिए निकल जाता है अब कुछ देह बाद ही हॉंग जू भी तैयार होकर जैसे अपने आफिस के लिए बाहर आती है वो देखती है कि वहाँ से वो सभी बुक्स उठाकर ले गए है उसी समय होयंग भी रणिंग करके वापस आ जाता है और होयंग को देखकर कहने लगता है कि अभी तब उसका रूटीन पूरा नहीं हुआ है और वो कुछ और दूर पैदल चलना चाता है ताकि वो होंग जू को डॉप करने जा सके अब जैसी वो दोनों वहाँ से निखलते हैं उससे समय वहाँ पर एक टेक्सी आ जाती है जैसे देखकर होयंग काफी सर्पराइस हो जाता है क्योंकि उसकी मौम बहाँ पहुँच गई थी अबरा से होगजु का हाथ पकड़ लेता है और अम्पने मौम को कहने लगता है कि वो उसकी गल्फरेंड है होयंग की मौम भी होंग जु से कहती है कि उसे होयंग से कुछ जरूरी बात करनी है और क्या वो कुछ देर के लिए उन्हें अकेला छोड़ सकती है ये सुनते ही होंग जु भी होयंग को बाद में मिलने के लिए कहकर वहां से चली जाती है अब अंदर आते ही होयंग की मौम कह के आखिर वो दोबारा होंग जू से मिली गया हुएंग के पूचने पर की क्या वोँसे पहले से जानती हैं उसकी मौम कहती हैं कि उससे रेलेटर जू भी चीज जानने लायक है उन्हें उस बारे में सब कुछ पता है ये सुनते ही हुयंग भी उन्हें कहने लगता है कि सब से हौंग जुका कुछ भी लेना देना नहीं है और जो भी decision उसने लिया है वो उसने अपने लिये लिया है अब वो बात करी रहे थे कि उसी समय बीकुक भी वहाँ पहुंच जाता है जिसे हुयंग ने message करके वहाँ बुला लिया था बीकुक को वहाँ देखती है उसकी मम कहने लगती है कि उन्होंने सिर्फ इसकी देख भल करने के लिए कहा था लेकिन यहाँ पर तो सब कुछ चेंज है बीकुक भी अचाना की कहने लगता है कि पुरह ने house को देखकर उसे उसके husband की याद आती थी इस वज़े से उसने सब कुछ चेंज करवा दिया पर तभी उसे realize होता है कि वह यह क्या बोल रहा है उसी समय उसकी mom भी उसे आकर कहने लगती है कि अब उसके लिए hotel बुक करन पूरा ध्यान होंग्जू पर ही था जो कि वहां होते वे भी वहां पर मौजूद नहीं थी उसी समय बीकुक भी उसे message करके बताता है कि हुयंकी mom आप वहीं पर रहने वाली है और उसे किसी भी हालत में उसकी mom से बच कर रहना है अब होंग्जू को अपने ख्यालों में खो प्रोडियोसर चुनना होगा और अगर कोई भी उस चीज के लिए इंट्रस्टेड है तो उन्हें आकर बता सकता है लेकिन जाने से पहले होंग्जू को ये कहकर जाने लगती है कि अगर वो इस चीज को प्रॉपर्ली हैंडल नहीं कर पाएगी तो वो उनके आफिस में ना अब साम होते ही जैसे होंग जो अपने घर के बाहर पहुंचती है वो चुप चाप चारों और हुएंग की मौम को देखने लगती है और जब वो उसे वहां नजड़ नहीं आती तो वो चुप चाप जाने लगती है पर उसी समय हुएंग वहां कर उसे डरा देता है और फिर उसे फटाफट उपर ले जाता है हो यंग उसे हग करके कहने लगता है कि आज सुबह उसकी मॉम की वज़े से वो काफी जादा चौक गई जिस पर होंग जू कहने लगती है कि उनसे जादा तो उसे उसने चौका दिया साथ ही कहने लगती है कि सायद उसकी मौम उसे ज़्यादा पसंद नहीं करती हो यंग कहता है कि उसकी मौम पहले से ही ऐसी ही है और उसे इस बारे में टेंजन लेने की कोई जरूरत नहीं है हो यंग के जवाब सुनकर होंग जु कहने लगती है कि जब से उसने जॉब छोड़ी है तब से वो काफी ज़्यादा बेशरम हो गया है वहीं हो यंग को जॉब ले सोने पर इतना ज़्यादा खुश देखकर होंग जु कहने लगती है कि सायद अपनी जॉब छोड़कर वो बहुत ही ज़्यादा खुश है अब अचानक ही होंग जु हो यंग से पोशने लगती है कि क्या वो सच में इतनी ज़्यादा चार्मिंग है जिस पर हो यंग उसे हक करके कहने लगता है कि वो इतनी ज़्यादा चार्मिंग है कि वो अपना सारा टाइम सिर्फ उसी के साथ बिताना चाहता है सीन सिर्फ तोतर हमें दिखाया जाता है संगपिल को जो कि काफ़ी सारे कश्टमर्स होनी की वज़े से अपने रेस्टराइट में काफ़ी जादा बीजी था कि कुछ देर बाद ही खाना खाने के लिए हुयंग भी वहाँ पहुंच जाता है जिसे देखते ही संगपिल टेबल पर बैठा देता है और उसके लिए खाना लाने लगता है पर उसी समय वहाँ पर तीन लड़किया आ जाती है और कोई भी टेबल खाली ना होने की वज़े से संगपिल हुयंग को धक्का देकर वहां से उठा देता है और नेक्स सीन में ही हम देखते हैं कि संग पिल ने हुयंग को भी काम पिल लगा दिया था और वो भी उसके साथ रेंट में काम करवा रहा था हो यंग को काम करते देख संग पिल पहले तो काफी खुस हो रहा था लेकिन बार-बार समान गिराने के वज़े से संग पिल काफी रिटेट हो जाता है और जाकर उसे कहने लगता है कि अगर वो उसकी हेल्प नहीं करेगा तो जाद अच्छा रहेगा उसी समय उन तीनों लड़कियों को वहाँ से जाते देख हो यंग जाकर उनको बिल देता है वहीं वो लड़कें भी उसकी तारीफ करने लगती है कि वो बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है उसी समय Hondju भी हूयंग को मैसेज करती है जिसे पढ़के वो बहुती ज़्यादखोस हो जाता है जिसके बाद हूँग उसे बताती है कि वो लंज के लिए उसी सॉपर आई है ज़हां वो इसकूल टाइम पर जाया करते थे हूँग दू हूयंग को बताती है कि उस सौप के ओनर आज भी उसे जानती है साथ ही वो कहने लगती है कि ज़िए उस लेड़ी को बताया कि वो होयंग को डेट कर रही है तो उन्होंने उसकी बात पर भरोसा ही नहीं किया जिस वज़े से वो होयंग को ये चीज प्रूफ करने के लिए उसे उसके साथ उस सौप पढ़ लंच पर आने के लिए कहती है इधर होयंग भी होंग्जु के मैसिज पढ़ कर बहुत ही ज़्यादा खुज हो रहा था उसी समय संगपिल भी उसके पास आकर बैट जाता है और पूशने लगता है कि वो इस समय यहां क्या कर रहा है होयंग कहता है कि उसने अपनी जॉब छोड़ दी है और अब से कुछ टाइम लंच के लिए वो यहीं आने वाला है पर होयंग को इतना जादा इंजॉय करते वे देख संगपिल कहता है कि अब उसे उसे देखकर ड़ड़ रहा है और वो अपनी जॉब को छोड़ कर इतना जाता खुछ कैसे हो सकता है इसी बीच दिखाया जाता है बीकुक को जो कि होयंग की वज़े से बहुत ज़्यादा इरिटेट होकर जैसी ऑफिस से बाहर आता है उसी समय उसके नजर मिजबे पर पड़ जाती है जो कि अपने ऑफिस से वापस घर जा रही थी उन्हें देखते ही बीकुक भी उनसे जाकर डिनर के लिए पूछने लगता है जिस पर मिजबे अचानक की कहने लगती है कि वो अपसे अपनी गाड़ी यहाँ पर पार्क नहीं करेंगी इसलिए वो दारूपी कर उन्हें कॉल ना करे अब यह कहकर जैसी वो अपनी गाड़ी में बैठती है बीकुक अचानक की उनका दरवाजा खोल कर उनके बहुती नजदीक पहुच जाता है और कहने लगता है कि अपने 40s में आकर वो ऐसी हरकते कैसे कर सकती है बीकुक को अपने इतना नजदीक देखकर मिजबे सोचने लगती है कि सायद वो उसे किस करने वाला है लेकिन वो तो अचानक की जुक कर मिजबे की ड्रेस को गाड़ी के अंदर करने लगता है जिस वज़े से मिजबे बहुत ज़्यादा एंबेरेस हो जाती है और उसे वहीं पर धक्का देकर चली जाती है सीन सिफ्ट वदर हमें तिखाया जाता है होंग जुकू जो कि फिर से चुपते चुपाते वापस अपने घर जा रही थी और हुयंग से फोन पर बाते कर रही थी कि उसी समय वहाँ पर एक एरप्लेन गिरता है और जैसी वह से देखती है तो ये उन्हीं लेटर्स के एरप्लेन थे जो उसने बांग जुनो को भेजे थे और जो कि उसी के घर के बाहर बैठ कर ये सभी ऐरप्लेन ये थे देखती ही हूंग जू उसके पास महुत जाती है और पूशने लगती है कि वह यहाँ पर ये सब क्या कर रहा है जुनो कहता है कि इन सभी लेटर्स को जलाना या कुड़े में फैकना उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मुस्किल था इसलिए वो इन सभी लेटर्स को वापस उसी के पास ले आया है और अब वो जू भी इनका करना चाहे कर सकती है अब ये कहकर जुनो एक और एरप्लेन छोड़ देता है और बदकिस्मती से ये प्लेन जाकर सीधे हुए अंकी मौम को लग जाता है जो कि वापस घर आ रही थी उसी समय उनकी नजर उन दोनों पर पर जाती है जहां जुनो हंग जु से कहने लगता है कि साइद इसके बाद वो कभी भी प्यार नहीं कर पाएगा होंग जु भी कहती है कิ उसी भी लगता था कि ब्रेक अप के बाद वो सायद मर जाएगी लेकिन वो आज भी जिंदा है और दुबारा से वो किसी से प्यार करने लगी है और जुनो से कहती है कि कुछ टाइम बाद वो भी बैटर फील करने लगेगा जुनों भी ये कहते हुए वो सभी लेटर्स हॉंग जु को देकर चला जाता है कि ये सभी लेटर्स उसने उसे दिये थे तो अब वो इनका कुछ भी कर सकती है अब उसके महाँ से जाते ही हॉंग जु फिर से सभी प्लेंस से गठे करने लगती है और उसी समय हुए अंके मौम बे वहाँ पहुँच जाती है जिसे देखते ही हॉंग जु कहने लगती है कि सायद किसी बच्चे ने ये सभी प्लेंस यहाँ पर फैक दिये है पर तभी उसके मौम कहने लगती है कि उन्हें लगता था कि वो काफी क्यूट है लेकिन सायद उसके लव लाइफ काफी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटर रही है सेंसिफ्ट होता है संगपिल के रेश्ट्राइन में जहां हेजी अभी भी सौन को ही याद कर रही थी वहीं दूसरी और हुई अंका पूरा ध्यान अपने फोन के उपर ही था उसी समय चिकन को जलते वे देखकर संगपिल आकर उने कहने लगता है कि उन दोनों का धियान कहां है हेजी भी कहने लगती है कि आज उसका कुकेंग का बिल्कुल भी मूड नहीं है संगपिल के पोशने पर कि हौंग जु अभी तक क्यों नहीं आई हुयंग उसे कॉल करने के लिए बाहर पहुच जाता है हौंग जु उसका कॉल तो नहीं उठाती पर उसे मैसेज करके कहती है कि वो जल्दी वहाँ पर आ जाएगी अब जैसे ही हुयंग अंदर आता है वो देखता है कि संगपिल और हेजी दोनों हौंग जु के बारे में ही बात कर रहे थे जहां संगपिल हेजी से कहता है कि क्या हौंग जुनों से नहीं बताया कि वो जुनों के नए प्रोजेक्ट पर काम कर रही है हेजी कहने लगती हैं कि भला वो इस काम को क्यों करेगी और उसे पुरा यकीन है कि वो इस वाफ़र को ॡिक्लाइन कर देगी संगपिल कहता है उसका चेहरे देखने से साफ पता चल रहा था कि वो इस प्रोज़ेक्ट पर काम करना चाहती है साथ ही वो कहता है कि हो यंग ने भी अपनी जौक कुट कर दी है लेकिन जैसी वो देखते हैं कि हो यंग महाँ पर खड़े होकर उन दुनों की बाते सुन रहा है वो दुनों बहुत ही ज़्यादा सौक हो जाते हैं और अगले ही पल हो यंग यह कहकर वहाँ से चला जाता है कि वो हॉंग्जू को लेने जा रहा है अब से इंशिफ्ट होतार हमें दिखाया चाता है कि हुईग्जू को बात करने के लिए अपने साथ ले गई थी उसकी मौम कहती है कि वो आपस में बहुत ही इंट्रिस्टिंग तरीके से कनेक्टेड है साथ ही कहती है कि वो ज़ादर टाइम वेश्ट नहीं करना चाहती और कहने लगती है कि फ्यूचर में हुयंगी रॉक एसिट के हेड़कॉर्टर को संभालने वाला है तो क्या उसे ऐसा नहीं लगता कि उसे हुयंग को जाने देना चाहिए इतना सुनते ही हुंग जू कहने लगती है कि वो हुयंग को यहाँ पर नहीं रोक रही है हुयंग की मॉम भी कहने लगती है तो क्या इसका मतलब हुयंग ही है जो यहाँ पर उसके पीछे पड़ा है ये सुनते ही हॉंग जू उन्हें सब कुछ एक्स्पिलेंट करने लगती है और कहने लगती है कि हुयंग उसके साथ बहुत ही ज़ादा फ्लर्ट कर रहा था साथ ही बताती है कि जब उसका एक्सिडेंट हुआ तो काफी मना करने के बाद भी हुयंग जबरदस्ती उसका ख्याल रख रहा था और जब उसका ब्रेक अप हुआ तो हुयंग बहुत ही ज़्यादा खुश था और सबसे पहले किस भी उसी ने किया था साथ ही कहने लगती है कि हुयंग जबरदस्ती उसे सी साइड पर ले कर गया था और इतने ज़्यादा कूल और हैंडसम हुयंग को देख कर वो उसे मना नहीं कर पाई हुयंग की मॉम भी पहले तो ये सुन्दूर काफी ज़्यादा सर्पाइस हो जाती है और फिर कहने लगती है कि ऐसे में तो हुयंग के पास कोई भी आप्सन नहीं रहा होगा पर अब वो चाहती है कि हुयंग जू इस सब को यहीं पर खतम कर दे हुयंग जू भी कहती है कि अगर उन्होंने अपनी बात कह दियो तो वो यहां से जाना चाहती है उसे जाते लेख, Hooyang की मम कहने लगती है कि क्या उसने ये सोचना छोड़ दिया है कि उसकी वज़े से Hooyang क्या-क्या खो़ सकता है पर तभी होंग जू कहती है कि एक स्मार्ट लड़गा जिसने मैत करी हो और उसने अपना डिसीजन बना लिया है तो क्या उन्हें ऐसा नहीं लगता कि उसके लिए उन सभी ज़्यादर चीजों से ज़्यादर इंपोर्टेंट वो है ये सुनकर उसके मौम भी काफी ज़्यादर सर्प्राइज हो जाती है अब नेक सीन में ही हो यंग भी दोड़ते वे सीधे अपने घर के बार पहुँच जाता है जहां उसके नजर होंग जुपर पढ़ती है जो कि अपने घर के बाहरी लेड़ी हुई थी अगले ही पल हो यंग उसके पास जाकर उसके पोशने लगता है कि वो इतने ठंड में यहां पर क्या कर रही है हो यंग को देखते ही होंग जु कहने लगती है कि वो कुछ सोच रही थी और अचानक ही कुछ लड़कियों के नाम लेकर कहने लगती है कि क्या ये सभी लड़कियां यूएस में उसकी एक्स गल्फरेंड्स थी हुएंग भी ये सब कुछ सुनकर काफी सर्प्राइज लग रहा था हुएंग के कहने पर कि वो इस सब के बारे में किसी और से क्यों सुन रही है हुएंग पूशने लगता है कि क्या वो उसके मौम से मिली थी साथ ही कहने लगता है कि उसे उसके मौम के कही किसी भी बात को इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए और उसे सिर्व उसके ओपर भरोसा रखना चाहिए जिस पर हंग जु कहती है कि क्या वो उनकी इस बात को भी सीरियसली ना ले कि वो उसे वापस यहां लेने आई है और क्या उसे इस बारे में सब कुछ तब पता चलेगा जब वो यहां से उसे छोड़ कर चला जाएगा वो यहां कहने लगता है कि उसने उसे प्रामिस किया है कि वो वापस नहीं जाएगा और उसे उसके ओपर भरोसा रखना चाहिए पर जैसे होंग जू कहती है कि वो इस सिच्वेशन वे उस पर कैसे बरोसा कर सकती है होंग भी कहने लगता है कि क्या वो उस पर बरोसा नहीं करती इसी वज़े से उसने उसे जुनो के बारे में नहीं बताया होंग जू के कहने पर कि उसे जुनों के बारे में टेंसन लेने की जरूरत नहीं है होयंग कहने लगता है कि उसने देखा था कि वो जुनों की वज़े से कितना जादा रोई थी और वो इस बारे में बहला टेंसन क्यों नहीं लेगा अब होंग जू पहले कहने लगती है कि उसे जुनों की अब कोई परवार नहीं है और फिर अचानक ही होयंग से कहने लगती है कि वो भी सेम है क्योंकि वो भी हमेशा ही बिना बताए उसे छोड़कर चला जाता है और वो इस चीज को भूल गई थी ये कहकर होंग जू काफी दारूपी कर सोया हुआ था होयंग जगता है लेकिन वो अपने हैंग ओवर की वज़े से ठीक से चल भी नहीं पा रहा था और ये सारी चीज वहीं पर खड़े होकर उसकी मौम भी देख रही थी अब जैसे ही होयंग की नजर अपनी मौम पर पढ़ती है वो उनसे पूशने लगता है कि क्या अबी तक काम पर नहीं गई मौहीं उसकी मौम उसके पूशने लगती है की क्या टровल क्रियाट करने से उसका यही मतलब था उयंग भी उनकी बात का कोई जबाब नहीं देता और फिर से ये कहकर सोजाता है कि उसकी नीने भी तक पूरी नहीं हुई है अब सीन सिफ्ट वतार हमें दिखाया चाता है होंग जू को जो कि हेजी से मिलने के लिए स्कूल के बाहरी खड़ी थी कि उसी समय उसके नचर दो लड़कों पर पड़ती है जो कि उनी जाड़ियों की बीच से निकल कर बाहर आते हैं और स्कूल से बंक मार के भाग जाते हैं ये देखते ही अचानक ही होंग जू को वही दिन याद आने लगता है जब वो भी इस तरह से बाहर आई थी और उसके पीछे पीछे वो यंग भी मिलेटरी बेश तक पहुँच गया था जहां जुनों के ना मिलने की वज़े से वो बहुत ही जादा रो रही थी साथ ही उसे वो ही बात भी याद आती है जब हुयंग ने उसे कहा था कि उस दिन की मेमरीज उसके लिए बैड मेमरीज कैसे हो सकती है क्योंकि वो जुने से रेलेटर थी ही नहीं वो तो सिर्फ उन दोनों की मेमरी थी ये सोचकर उसे एसास होता है कि लाश नाइट हुयंग ने उसे ये क्यों कहा था कि उसकी बहुत ही ज़्यादा केयर है अब हीजी के बहार आता ही हॉंग जुअपना सर पकड़ कर उससे कहने लगती है और हुयं के सामने न जाने उसने क्या क्या बोल दिया हीजी पहले उसे पूछती है कि या कल उन दोनों की पीच आर्गुमेंट हुआ है और फिर कहने लगती है कि लव श्टोरी के बीच तो ये सब होता ही रहता है और हॉंग्जु को उसके साथ चल कर लंच करने के लिए कहती है सीन सिफ्ट वतार हमें दिखाया जाता है हुयंग को जो कि अभी भी बैट कर ड्रिंक ही कर रहा था कि उसी समय उसकी बैल बस्ती है और हम देखते हैं कि संगपिल उससे मिलने के लिए उसके घर पहुँच गया था जहां उसका घर देख कर संगपिल कहने लगता है कि बीकू कितने डिजाइनर और रिच है और वो तो हमें सही उनके साथ काफी ज़्यादा रूड रहता है हुयंग भी संगपिल से माफे मांगता है कि वो कल रात वापस उसके बास नहीं आ पाया संगपिल कहता है कि उससे पहले से ही मालुम था कि वो वहाँ नहीं आएगा और उसने पकाड रिंग कर लिया होगा अचानकि उसके पूशने पर कि आज उसके रेश्टरेंट का क्या होगा संगपिल कहने लगता है कि जब से वो बीच टिप से वापस आया उसने काफी सोचा कि आखिर उसने ये रेश्टरेंट क्यों ओपन किया था कि क्या उसकी life का goal सिर्फ successful होना था या फिर अपने life में खुस होना था scene shift होता है उन दोनों पर जहाँ हेजी काफी ज़्यादा हस रही थी और असल में वो इतना इस वज़े से हस रही थी क्योंकि last night होंग जु ने अपनी तरफ से होयं की उन सभी girlfriend's का नाम बनाया था हेजी के पूशने पर कि आखिर उसने ऐसा क्या कहा कि वो इतना ज़्यादा परिसान लग रही है होंग जु कहने लगती है कि उसने होयं को कहा कि वो भी जुनो की तरह उसे बिना पता यहां से चला जाएगा यह सुनते ही हेजी कहने लगती है कि वो यह सब कैसे कह सकती है होंग जु के कहने पर कि उसकी mom यहाँ पर उसे लेने वापस आई है हेजी कहने लगती है कि हुयंग ने खुद प्रॉमिस किया है कि वो वापस नहीं जाएगा साथ ही जैसे होंग जु कहती है कि हुयंग को पता चल गया था कि वो जुनों के साथ काम कर रही है इस वजे से उसे और भी ज़्यादा बुरा लग रहा होगा ये सुनकर हेजी भी अचाना की कहने लगती है कि बुरा तो उसे भी लग रहा है क्योंकि उसने इस बारे में उसे कुछ भी नहीं बताया अब जैसे ही होंग जु कहती है कि उसने सिर्फ उसे इस वजे से नहीं बताया क्योंकि उसे परेशान नहीं करना चाहती थी हेजी बड़े ही अजीव तरीके से उसे कहने लगती है कि उसे पता है कि होंग जू हर चीज में अच्छी है और वो अपने सारी प्रब्लम्स खोदी सॉल्व कर सकती है होंग जू को भी समझा गया था कि हेजी उससे थोड़ा अपसेट है इधर सीन सिफ्ट होता है जहां नास्ता करते हुए संग पिल हुयंग से कहने लगता है कि उसे इस तरह से ब्रिटेंड करना चाहिए था कि उसे इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं है और उसे हौंग जु को ऐसा दिखाना चाहिए था कि उसके लाइफ में सिर्फ एक वही लड़की है जिस पर होयंग कहता है कि उसके लाइफ में सच में सिर्फ एक वही लड़की है अब होयंग को इतना अपसेट देख कर संग पिलों से कुछ फ़नी दिखाने के लिए कहता है पर उसे promise करने के लिए कहता है कि वो इस बारे में हौंग जू और हेजी से कुछ नहीं कहेगा जिसके बाद वो उन तीनों की ही old photos दुने दिखाना सुरू कर देता है जिसमें वो हेजी और हौंग जू दोनों की ही बारे में उसे बताने लगता है अब कुछ देर बाद अच्छानक की संग पिल होयंग से कहने लगता है कि एक बार नसे के हालत में हौंग जू नों से एक बात बताई थी कि उसे बार बार एक ही तरह का night में आ राता है जिसमें वो हमेशा लोगों का पीछा करती रहती है जहां उन सभी लोगों ने से वेट करने के लिए कहा था कि वो उससे वापिस जरूरा कर मिलेंगे लेकिन वो लोग हमेशा ही उसे गुडबाई बोले बिना ही चले जाते हैं ये सुनते ही होयंको पास्ट का वही सीन याद आता है जब वो बस स्टॉप पर होंगजू से मिले बिना ही वहाँ से चला गया था साथ ही वो भी समझ गया था कि लास्ट नाइट होंगजू ने से ऐसा क्यों कहा था कि वो भी बाकी सभी की तरह है और हमेशा ही बिना उसे कुछ कही ही चला जाता है साथ ही संगपिल कहता है कि उसके पूछने पर कि अगर वो उन लोगों से कभी मिली तो क्या कहेगी होंग जुने कहा था कि अगर वो उन लोगों से कभी मिल पाई तो वो उने सिर्फ गुडबाई बोलना चाहती है ताकि उसे कभी उनका वेट ना करना पड़े संगपिल कहता है कि सभी लोगों की अपनी एक पेनफुल स्टोरी होती है इस सुनकर होयंग को भी ऐसास होता है कि हमेशा उससे मिलने पर होंग जी उसे गुडबाई क्यों कहा करती थी सीन सिफ्ट होता है ओबोग हाई स्कूल में जहां सौन सभी बच्चों को फुटबाल खिला रहा था कि उसी समय हीजी भी वहाँ पहुँच जाती है जो कि बहुत ही जाता गुमसुम लग रही थी हीजी को देखते ही सौन का पूरा ध्यान भी उसी के उपर चला जाता है सौन सौन सौने की एकटिंग करने लगता है जैसे उसे चेक करने लगती है क्या वह अभी वह यही कहना चाहेगा कि वह उसे पसंद नहीं करता है इतना सुनते ही सौन उसे कहने लगता है कि जब से वो यहाँ आया था वो सिर्फ उसे ही पसंद करता है सौन उस आहले भी बोलने के कुशिस करता है लेकिन उसी समय उसे हिच कियाने लगती है काफी कुशिस करने के बाद भी जब वो ठीक से नहीं बोल पाता तो वो चिला कर उसे जोड़ जोड़ से बोलने लगता है और फिर अगले ही पल उसे एक किस कर देता है सीन सिफ्ट अधर हमें दिखाया जाता है हुयंग की मॉम को जो घर आकर देखती है कि हुयंग ने चारो और दारो की बाटल से रखी हुई है वो अभी ये सब कुछ देखे रहे थे कि उसी समय संगपिल भी नसे की हालात में बाहर आता है वो उन्हें देखकर पहले हैलो कहता है और फिर गुडबाइ कहकर जैसे ही जाने लगता है उसके मॉम उससे पूछने लगते है कि वो कौन है और यहां क्या कर रहा है संगपिल कहता है कि वो हुयंग का पेश फ्रेंड है और वो हाई स्कूल में उसके साथ पढ़ा करता था अब हुयंग की मॉम के पूछने पर कि वो कहां है संगपिल कहता है कि वो अभी यहीं पर था लेकिन वो यहां नहीं है और ही कहा कर वहाँ से जाने लगता है कि उसे उसके बारे में भी नहीं पता अभी सुनते ही उसकी मौम को भी ऐसास होता है कि सायत वो उपर ही गया होगा अपने एक सीन में उसकी मौम भी उपर पहुँच जाती है जहाँ Hu Young ने से की हालत में वहींपर बैठा हुआ था अपनी momm को वहाँ देखते ही Hu Young कहने लगता है कि जुछ लड़की यहाँ पर रहती है उसने उसे बहुती ज्यादा रूलाया है साथ ही अपनी momm से पूछने लगता है कि क्या koya से जाने के बाद उन्हें कभी इस चीज का रिग्रेट हुआ या फिर कभी उन्होंने कुरिया को मिस्स किया जिस पर उसकी मौम मना कर देती है ये सुनते ही होयं कहने लगता है कि हाली में उसे रियलाइज हुआ कि उसके पास्ट की ज़्यादा मेमरीज नहीं है और उसके पास सिर्फ कुछ ही मेमरीज है साथ ही कहता है कि जब वी वो बहुत ज़्यादा उदास होता था तो उन मेमरीज को याद करके बहुत ज़्यादा बैटर फिल करता था पहले उसे इस चीज का रिजन नहीं पता था लेकिन कुरिया में वापस आने के बाद उसे एसास हुआ कि वो कुरिया को बहुत ज़्यादा मिस करता था और उससे भी ज़्यादा मिस वो होंग जु को करता था क्योंकि वो हमेशा से ही होंग जु को बहुत ज़्यादा पसंद करता था साथ ही वो अपनी मौम को पहले अंदर जाने के लिए कर वहां से चला जाता है दोस्ती और दिखाया जाता है हॉंग जु को जहां काम करते हुए भी उसका पूरा ध्यान क्लॉक पर ही था और 6 बचते ही हॉंग जु तुरंत अपना सावान उठाकर दोड़ते वे वहां से निकल जाती है ताकि वो हुयंग से जाकर मिल सके अब हुयंग से जाकर मिलने की जल्दी में वो बस एक स्कूटर से टकरानी वाली होती है कि उसी समय हुयंग वहां आकर उसे बचा लेता है और उसे पूछने लगता है कि वो इतनी जल्दी में कहां जा रही है और वो तो उसे ही मिलने आ रहा था हुयंग को वहां देखकर हॉंग जु भी बहुत ही ज़्यादा एमोशनल हो जाती है यहीं पर हमें एक एपिलॉग भी दिखाया जाता है जहां हेजी और हॉंग जु उसी ओर लेड़ी की सौप में लंच कर रहे थे जहां हेजी हॉंग जु को उसके साथ यह रोट ट्रिप पर चलने के लिए कहती है पर हॉंग जु कहती है कि उसे रिसेंटली एक जॉब मिली है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ पाएगी उसी समय संगपिल भी वहां पहुँच जाता है जिसे देखकर वो दोनों ही काफी सौग हो जाते है संगपिल कहने लगता है कि उन तिनों का टेश्ट बिल्कुल सेम है साथ ही कहता है कि अगर हुयंग यहां पर होता तो और भी जादा अच्छा होता अब हेजी और संगपिल दोनों आपस में इस चीज को लेकर लड़ने लगते हैं कि हुयंग की जाने की वजए से उन दोनों में से कौन जादा दुखी है पर तबी उनके नजर हुंग जू पर पड़ती है जो की बहुत ही जादा एमोशनल होकर रोना सुरू कर देती है वो दोनों भी नहीं समझ पा रहे तिकि आखिर हुंग जू क्यों रो रही है उससे पूशने पर हुंग जू कहती है कि अचानक से उसे अपने हार्ट में पेन फील हुआ साथी हुंग जू कहती है कि उसे पहले एसास नहीं हुआ लेकिन हुयंग के जाने के बाद उसे याद करके वो बहुत ही जादा बार रोई है पार्ट की सुरुवात उसी सीन के साथ होती है जहां हुयंग से मिलने के लिए हौंग जु दोरते वे सीधे अपने घर के और जा रही थी हुयंग से मिलने के लिए इतनी ज़्यादा जल्दी में थी कि वो एक स्कूटर से बस टकराने ही वाली होती है कि उसी समय हुयंग वहां आकर उसे बचा लेता है और उससे पूशने लगता है कि वो इतनी जल्दी में कहां जा रही है साथ ही कहता है कि वो तो उससे ही मिलने आ रहा था हुयंग को देखकर हौंग जु काफी ज़्यादा एमोशनल हो जाती है और पहले उसके कपड़े देखकर पोशने लगती है कि वो इतने ठंड मैंसे क्यों गूम रहा है हुयंग के कहते ही कि वो उससे मिलने की बहुत ज़्यादा जल्दी में था हौंग जु हुयंग से पोशने लगती है कि क्या वो उस पर गुसा नहीं है और फिर हुयंग से माफि मांगने लगती है हुयंग भी हौंग जु को गले लगा लेता है और फिर अपने सारे मिश्टेक्स के लिए माफि मांगने लगता है पर हुयंग जु कहती है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है साथ ही कहती है कि अपने उस प्रोजेक्ट की वज़े से वो बहुत ही ज़्यादा एंशेस हो गई थी और इसी वज़े से उसने इस चीज की सारे responsibility उसी के उपर डाल दी अब होंग्जु की बाते सुनकर अचानक ही हो यंग उसे देखता है और कहने लगता है कि उसका face देखकर अब उसकी सारे problem solve हो गई है और अब सब कुछ ठीक है उसकी बाते सुनकर होंग्जु भी कहने लगती है कि वो उसे बहुत ही ज़्यादा like करती है अब scene shift होता है जहां वो दोनों ही होंग्जु के घर के बाहर पहुँच चुके थे हो यंग कुछ और देर उसके साथ बिताने कोशिस करता है पर होंग्जु उसे ठंड से बशने के लिए घर जाने के लिए कहती है पर फिर अचानक ही जाने से पहले होंग्जु से पूछने लगती है कि क्या वो उसके साथ रामेन खाना पसंद करेगा ये सुनते ही हो यंग भी तुरंत अंदर पहुँच जाता है जहां जाते ही पहले होंग्जु ठंड से बशने के लिए उसे एक चोड़ा सा ब्लैंकेट देती है और फिर जैसे ही रामेन निकालने लगती है हो यंग उसके बहुत ही जादा नजदीक आ जाता है और हो यंग को अपने इतना नजदीक देखकर होंग जुच चलाते है। क्यों आ रहा है और उसने यहाँ पे सिर्फ उसे रामेन ख़ाने के लिए ही बुलाया है हो यंग भी उसे टीज करने लगता है कि वो तो सिर्फ रामिन के लिए ही आया है तो वो किस बारे में सोच रही है जिसके बाद वो दोनों ही मिलकर रामिन बनाने लगते हैं लेकिन इस बीज भी हो यंग से अपने पूरी दूरी बनाये रखती है अब जैसे ही वो खाने के लिए बैठते हैं होंग जू उसकी तारीफ करने लगती है कि वो हर चीज में बिलकुल परफेक्ट है तो वो यहां रहकर यूएस में अपने इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज को क्यों गवाना चाता है होयंग उसे कुछ कहने कोचिस करता है लेकिन होंग जूशे बोलने का मौका ही नहीं देती और कहने लगती है कि वो लगवा हर चीज में अच्छा है और वो नहीं चाती कि सिर्व उसकी वजए से वो अपने ड्रीम्स पर गिब अप कर दे पर तभी होयंग कहने लगता है कि recently उसे पता चला है कि वो बहुत से चीजों में अच्छा नहीं है साथ ही कहता है कि उसके साथ रहने पर उसे अपने नए ड्रीम्स पता चल गए है और कहने लगता है कि वो यहां रहकर हॉंग जु को गेम्स में हराना चाहता है उसे नई नई जगा पर गुमाने लेकर जाना चाता है और उसके साथ अपनी एक फोटो भी क्लिक कराना चाता है और अब यही सब उसके ड्रीम्स हैं अब यह सारी बाते सुनकर एंबरेस होकर जैसे ही होंग जू थोड़ा क्योड़ बनी कोसिस करती है इस चकर में वो होयंग को नीचे ही गिरा देती है और खुद उसके उपर गिर जाती है अब जहां होंग जू उससे पूछना लगती है कि कνεई उसे चोड़ तो नहीं लगी होयंग कहने लगता है कि क्या उसने यह जानबूच कर परफस से किया है होंग्जु के मना करने के बाद भी होयंग कहने लगता है कि अब जिव उसने उसे नीचे गिरा दिया है तो उसे इसकी भरपाई भी करनी होगी और फिर अचाना की होंग्जु को किस कर देता है और जब होंग्जु से रोखने कोसिस करती है तो वो उसे हग करके जमीन पर ही ल की मौम को जो की अच्छानकी किसी को कॉल करके उनकी मीटिंग एक लॉफ फर्म के साथ फिक्स करने के लिए कहती है अब सीन सिफ्ट होता है नेक्ट मॉर्णिंग जहां वो दोनों ही चुपके चुपके हौंग्जु के घर से बाहर आ रहे थे हुएंग को नीन में देखकर हौ होती जादा सौक हो जाते हैं और अपनी मौम को देखते ही हौयंग की नीन भी भाग जाती है उन दोनों को साथ देखकर उसकी मौम भी थोड़ा सर्प्राइज होती है लेकिन फिर बिना कुछ कहीं वहां से चली जाती है लेकिन हौंग्जु के साथ चलने के लिए कहता है ल और फिर अचानक यह उनके आगे चलने लगती है अब कुछ दूर जाते ही हौंग्जु को अपने साथ चलते वे देखकर अचानक ही वह उससे पूछने लगती है कि आखर वो क्या करना चाती है जिस पर हौंग्जु अचानक ही उन्हें मदर कह कर उनसे लाश नाइट के लि उन दोनका relationship है उस हिसाब से उसे भी उन्हें मॉम ही बुलाना चाहिए वो कहती है कि वो उन्हें मिजबीक बुला सकती है पर होंग जु कहती है कि ये बहुत ही ज़्यादा informal हो जाएगा ये सुनकर होयं की मॉम भी उसे कहने लगती है कि क्या वो उसके साथ fight करना चाहती है पर होंग जु तो फिर सोने ये कहकर चली जाती है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहती और क्योंकि वो दोनों ही हुयंग को पसंद करते हैं तो इसलिए वो उन्हें भी पसंद करना चाहती है अब जैसे ही हुयंग की मॉम हंग्जु को पीटर स्पैन में जाते वे देखती हैं वो भी कहने लगती है कि अब तो उन्हें भी लगता है कि ये एक destiny ही है scene shift वतर हमें दिखाये जाता है हुयंग को जहां एक आदमी उससे मिलने के लिए आता है वो हुयंग को देखकर कहने लगता है कि उसने तो कहा था कि वो वापस Korea कभी नहीं आएगा साथ ही कहने लगता है कि अभी तक ये rumors पूरे Korea में फैल चुके हैं और Mr. O उसे एक बहुत ही अच्छा offer देने वाले हैं जिसे उसे मुना नहीं करना चाहिए साथ ही कहने लगता है कि क्या उसकी mom इस बारे में जानती है होयंग भी कहने लगता है कि उसकी mom ये अच्छे से जानती है कि वो किस किस चीज के लिए capable है साथ ही कहने लगता है कि वो Mr. O का offer क्यों लेगा अगर वो उसे उनसे अच्छा offer प्रवाइड कर सकता है ये सुनकर वाद में भी काफी impress हो जाता है और कहने लगता है कि इसके बाद वो किसी और के साथ जागर नहीं मिलेगा इसी पिछ दिखाया जाता है बीकू को जो कि बहुत ही जादा गुस्से में लग रहा था वो होयंग की mom से कहने लगता है कि उसे पता था कि होयंग investment collect कर लेगा और इसका मतलब है कि अब वो पुरी तरह से independent हो जाएगा साथ ही कहने लगता है कि वो अपनी mom को इस तरह से diso बे क्यों कर रहा है उसकी mom भी कहने लगती है कि आखिर वो उसका बेटा है बीकू कहता है कि ये time impress होने का नहीं है होयंग की mom बीकू को चुपोने के लिए कहती है लेकिन बीकू कूप बिल्कूल भी चुप नहीं होता साथ ही कहने लगता है कि अगर वो से अपने साथ वापस नहीं ले जा सकती तो वो होयंग को अपने side से ऐसे नहीं जाने देगा और उसे अपने साथ ही रखेगा इसी बीच सीन सिफ्ट होता है ओबोक हाई स्कूल में जहां सौन अपने कुछ टीचर फ्रेंड्स के साथ बातचीत कर रहा था इसी बीच एक टीचर सौन से पोशने लगता है कि क्या उसने कभी अपनी honeymoon destination के बारे में सोचा है पर उसी समय एक और टीचर कहती है कि भला वो इस बारे में क्यों सोचेगा उसकी तो कोई गल्फ्रेंड भी नहीं है ये सौन कर सौन भी उसकी हाँ में हामिला देता है और कहता है कि उसकी कोई गल्फ्रेंड नहीं है लेकिन हेजी जो कि वहीं पर बैट कर उनकी ये सारे बाते सुन रही थी ये सब कुछ सुन कर वो बिल्कुल भी कुछ नहीं लग रही थी और अगले ही पल वो सौन से कहती है कि उसे उनसे कुछ जरूरी बात करनी है अब बाहराते ही हेजी उसे कहने लगती है कि वो अब ऐसा और नहीं कर सकती साथी कहने लगती है कि डेटिंग करना कोई क्राइम नहीं है तो वो सब लोगों से इस बारे में क्यों चुपा रहे है साथी जब भी उसे देखता है वो उसे अवाइड करता है सौन कहता है कि वो इन चीजों को चुपाने में इतना अच्छा नहीं है जिस पर हेजी उसका हाथ पकड़ कर कहने लगती है कि इसलिए उन्हें अब ये चीज सबसे नहीं चुपानी चाहिए और अगर rumors फैल भी गए तो भला उससे क्या ही होगा अब पहले तो सौन ये सुनकर काफे खुस हो रहा था लेकिन तभी जैसे ही वो वहाँ पर दो स्टूरेंट्स को आते देखता है वो अचानक हेजी से अपना हाथ छुटा लेता है और उसे चिला कर कहने लगता है कि वो आगे से अपने सिफ्ट उसके साथ चेंग नहीं करेगा एजी भी इस चीज़ से काफे सर्पाइज हो जाती है और उसे ज़्यादा अकवर्ड फिल ना हो इसलिए जाते वे उन बच्चों को कहने लगती है कि उन्हें अपने दोस्तों के साथ आर्गुमेंट नहीं करने चाहिए सीन सिफ्ट उतार हमें दिखाया जाता है उन दोनों को जो कि होंग जु के घर में ही थे अब जहां होंग जु का पूरा ध्यान एक कॉमिक पढ़ने पर था वहीं होंग का पूरा ध्यान होंग जु के उपर था अब होंग को उसे इस तरह से घूरते वे देखकर होंग जु से अपना मूँ छुपाने लगती है पर होंग कहने लगता है कि वो उसे कॉमिक पढ़ने में डिश्टब नहीं कर रहा है और वो सिर्फ उसका फेश देखना चाता है क्योंकि कॉमिक से जाता उसके लिए उसका फेश इंटरस्टिंग है अब काफी कोशिस करने के बाद भी जब होंग जु अपने फेश से बुक नहीं अटाती तो हो यंग वहीं पर सोने लगता है अब उसे सोते देखकर होंग जु भी अपनी कॉमिक छोड़कर होंग के फेश को नहीं हारने लगती है इसी बीच हमें दिखाया जाता है एक फ्लैस बैक जहां पास्ट में होंग जु अपने करियर गोल के बारे में लिख रही थी कि उसे फ्यूचर में एक एनिमेशन डाइरेक्टर बनना है और उस करियर गोल में इतने सारे कॉशन देखकर होंग जु सोचने लगती है कि आखेर उसे इतने सारे सवालों का जवाब क्यों देना है लेकिन उसी समय उसके नजार विंडो से बाहर गेम खेलते वे कुश लड़कों पर पड़ जाती है और उनी के बीच होंग भी खेल रहा था जिसके बाद करियर गोल को भूल कर होंग जु का पूरा ध्यान होंग के ऊपर ही चला जाता है और वो सोचने लगती है कि कोई इतना एथलेटिक आदमी उस गड़े के अंदर कैसे गिर सकता है जिसके बाद नैक सीन में ही होंग जु होंग को ढूनते वे लाइबरेरी में पहुंच जाती है और उसे देखते ही उसके पास जाकर उसे एक कॉमिक दिखाने लगती है अब उसे बताने के बाद उसने अपना प्लैन चेंज कर दिया है अब वो दोनों बात करे रहे थे कि उसे समय कुछ लड़क्यों की आवास सुन कर होयं उसे पकड़ कर अपने पास खीज लेता है ताकि वो लड़कया होंग जु को आपन ना देख सके अब होयंग को अपने इतना नजदीक देख कर होंगजु की भी हाट बिट बढ़ जाती है वही वो उन सभी लड़कयों की भी बाते सुन रहे थे जहां वो होयंग के बारे में ही बात कर रही थी कि होयंग को कोई भी लड़की पसंद नहीं आती साथ ही वो होंग्जू की ये बुराई कर रहे थी जिस पर होयंग होंग्जू को चुप रहने के लिए कहता है अब इधर प्रेजेंट में होयंग को सोते वे देखकर जैसे होंग्जू उसके फेस को टच करने लगती है होयंग फिर से जग जाता है और उसके पूशने पर होंग्जू कहने लगती है कि आज कलू बहुत ही ज़्यादा हैंसम हो गया है साथ ही कहती है कि उसे देखकर उसे पास्ट का एक बहुत ही अमेजिक मोमेंट यादा आ गया है होयंग उसे पूशने कोसिस करता है लेकिन हॉंग जू से नहीं बताती जिस पर वो हॉंग जू को टीज करने लगता है और फिर उसे हक करके वहीं पर सो जाता है अब सीन सिफ्ट होता है नेक्स मार्निंग और दिखाया जाता है हॉंग जू को जो की अभी भी वही कॉमिक पड़ रही थी पर जैसे उसके नजर विंडो से बाहर स्नोफॉल पर पड़ती है उसे दिख कर हॉंग जू बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है उसी समय जैसे ही उसकी डोर बैल बसती है वो हुयंग समझकर जैसे ही बाहर पहुंचती है वो देखती है कि यह हुयंग नहीं बलकि उसकी मॉम है अब नेक सीन में हुयंग की मॉम भी हुंग जू के साथ उसके रूम में पहुंच जाती है होंग जु अपने खाली फ्रीज को देखकर कहने लगती है कि वो उन्हें अभी कुछ ओफर नहीं कर पाएगी और उसके मॉम कहती है कि अभी वो वैसे भी थोड़ा जल्दी में है लेकिन वो हॉंग जु एक पार सल देती है अब ये देखकर हॉंग जू कहती है कि वो उसे accept नहीं करेगी बस वो उसे open करके देखना चाहती है और जैसे हॉंग जू से देखती है वो बहुत ही ज़्यादा surprise हो जाती है सीन सिर्फ तोतार हमें दिखाया जाता है हुयंग को जो अपनी मॉम के लगिज को देखकर काफी surprise हो जाता है उसी समय उसके मॉम भी वहाँ पहुँच जाती है और वो अपनी मॉम से पोशने लगता है कि क्या वो वापश जा रही है उसकी मॉम भी कहती है कि US headquarter में उन दोनों में से किसी एक की जरूरत है इसलिए वो वापश जा रही है लेकिन जाने से पहले वो हुयंग को उसके साथ breakfast करने के लिए कहती है हुयंग अपनी मॉम से उन्हें disappoint करने के लिए मुआफि मांगता है और उसी समय उसकी मॉम कहने लगती है कि क्या वो जानता है कि वो 10 साल पहले यहां से क्यों गई थी साथ ही कहने लगती है कि क्या उसे ऐसा लगता है कि 10 साल पहले यहां से जाने का रिजन सिर्फ उसके फादर थे बल्कि वो 10 साल पहले इस वज़े से यहां से गई थी क्योंकि जो potential उन्हें होयंग में नजर आई थी वो उसे विश्ट नहीं करना चाहती थी साथ ही कहने लगती है कि उसे साथ ऐसा लगता है कि आज तक होयंग की life के सारे rules को उन्होंने ही dictate किया है और क्या उसे ऐसा लगता है कि उसने सारे चीजे खोदी solve की है उसके मों कहने लगती है कि भले ही उसे ऐसा लगता है कि उन्होंने कुछ नहीं किया हो लेकिन हुयंग ने अपनी लाइफ में सिर्फ एक final answer ही दिया है उसी समय जैसी हुयंग का phone बचता है उसकी mom कहने लगती है कि उसे ये phone उठा लेना चाहिए क्योंकि ये उनके lawyer का ही call है जिसके बाद उसकी mom कहने लगती है कि अब से वो उसके खिलाफ एक official lawsuit फाइल कर रही है उसकी mom कहने लगती है कि उन्हें पता चला है कि हुयंग उनकी company की internet information का use करके investment इखटे कर रहा है और जब तक उसके उपर ये lawsuit चलता रहेगा तब तक कोई भी company उसे investment नहीं देगी हुयंग भी सुनकर काफी confused आता है और कहने लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर उसकी mom कहती है कि ऐसा सच है या नहीं ये तो बाद में पता चलेगा और उसे 10 दिन में आकर उससे मिलने के लिए कहती है हुएंग भी कहने लगता है कि क्या उनका इस हद तक जाना जरूरी है जिस पर उसकी मॉम कहती है कि उन्होंने पहले उसे कहा था कि वो अपना decision change नहीं करेगी यह सुनकर हुएंग भी कहने लगता है कि चाहे वो कुछ भी कर लें लेकिन वो भी अपना decision change नहीं करने वाला है पर उसकी बाते सुनकर भी उसकी मॉम ज़्यादा परिसान नहीं लग रही थी और कहने लगती है कि वो भी देखना चाहती है कि हुएंग अब क्या कर सकता है सीन सिफ्ट उतार हमें दिखाया जाता है हॉंग जू को जो कि स्नोफॉल के बीच बिना चाते की ही घूम रही थी और उसके expression देखकर साब पता चल रहा था कि वो किसी चीज़ से काफी ज़्यादा upset है अब हुएंग जू पैदल चलते वे जैसे ही कई जगहों के सामने से निकलती है उन जगहों के साथ हुंग जू से related उसे अपनी सारी memories ज्यादाने लगती है और इसी बीच अब हमें दिखाया जाता है कि असल में हुएंग की mom ने पारसल में हुंग जू को क्या दिया था असल में हुएंग की mom ने हुंग जू को एक credit card दिया था क्रेडिट कार्ड देकर हुयंग की मौम उसे कहने लगती है कि उसने ठीक कहा था कि हुयंग एक मैच जीनियस है और उसने ये डिसीजन को सो समझ कर ही लिया होगा हौंग जू को CONFUSE देखकर उसकेमाम कहने लगती है कि अगर हुयंग उसे इतना जादा पसंद करता है तो वो भी उसे पसंद करती है हौंग जू काफी सर्पैस होकर कहने लगती है कि वो उस पर भरोसा कैसे कर सकती है और वो ना जाने इस credit card से क्या क्या खरीद सकती है जिस पर हुयंग की mom कहने लगती है कि वो उस पर भरोसा नहीं करती है बलकि वो तो हुयंग पर भरोसा करती है इसलिए वो हुंग्जु को उनके साथ वापस US चलने के लिए कहती है कि अगर वो हुयंग के साथ वापस चलेगी तो हुयंग काफी जादा खुस होगा उनकी बात सुनकर हुंग्जु कहने लगती है कि उन्हें उनके कोई भी बात समझ नहीं आई कि वो उससे क्या कहना चाहती है जिस पर हुयंग की मौम उसे कहने लगती है कि उन्हें इस बात का पुरा यकीन है कि अगर इस बार हुयंग यूएस गया तो वो जल्दी से वापस नहीं आएगा क्योंकि वो जो भी करती हैं उन्हें उस पर पूरा भरोसा रहता है और इसलिए वो चाहती हैं कि वो तीनों हजीकुसी यूएस में ही रहें साथ ही वो हूंग जू से कहने लगती हैं कि सिर्फ उसके लिए हुएंग अपनी पूरी लगजीरियस लाइफ छोड़कर यहां पर सिर्फ ठोने के लिए तयार हो गया है तो क्या वो अपनी से लाइफ को छोड़कर हुएंग के लिए यूएस नहीं चल सकती और यहां फिर ऐसा है कि वो खोई अंको लेकर इतना जादा सिर्यस नहीं है अब इधार प्रेजेंट में हॉंग जू इन्ही सब बातों में खोई हुई थी कि उसी समय उसके टीचर मिस्टर किम बिवा पहुँच जाते हैं जो कि हॉंग जू का ऐसे कपड़ों में देखकर कहने लगते हैं कि वो इतने ठंड मैंसे क्या घूम रही है साथी उसे ट्रेट पर लेकर जाने लगते हैं जिस पर हॉंग जू कहने लगती है कि आज वो उने ट्रेट देना चाहती है जिसके बाद होंग जूँ वहाँ जाकर काफी सारा समान करे लेती है और वही करेड कार्ड देकर कहने लगती है कि वो आज इससे जरूर यूज करना चाहती है अब सीन सिर्थ होता है जहां मिश्टर किम उस पर चिलाने लगते हैं कि वो उस लड़के को बहुत ही जादा पसंद करती है और वैसे भी अगर यहां रहें या वहाँ पर रहें इसमें क्या ही फर्क पड़ता है उसके बाते सुनकर मिश्टर किम भी कहने लगते हैं कि अगर वो सच में यही करना चाहती है तो उसे यही करना चाहिए और अगर कुछ गड़गड होती भी है तो वो वापस से कोरिया में आ सकती है उनकी यह कहने के बावजू भी जब हॉंग जून से फिर से पूछने लगती है कि क्या उसे सच में यूएश जाना चाहिए मिस्टर केम कहने लगते हैं कि जो वो उसे कहेंगे क्या उसो मानेगी और उसके कोई भी जवाब ना देने पर मिस्टर केम कहने लगते हैं कि उसने स्कूल में उसकी कोई बात नहीं मानी तो भला अब वो उसकी बात क्या मानेगी लेकिन मिस्टर केम फिर भी उसे कहने लगते हैं कि उसके टीचर होने के तौर पर वो उसे यही कहना चाहते है कि वो उसकी सबसे ट्रेजर्ड स्टूडेंट है और उसने अपनी लाइफ के इतने बड़े-बड़े डिसीजन लेकर जिस तरह से खुद को संभाला है उन्हें उस पर बहुत ही ज़्यादा प्राउड फिल होता है साथ ही कहते हैं कि उसे वही डिसीजन लेना चाहिए जो उसका मन उसे करने के लिए कहता है अब बातों ही बातों में जैसे मिश्टर किम उससे पूशते हैं कि आखिर उलड़का कौन है जिसे वो डेट कर रही है ओगजु कहती है कि वो उनका फेवरेट मैच जीनियस था और वो इस बार होयंग को डेट कर रही है ये सुनते ही मिश्टर किम बहुती ज़्यादा सौक हो जाते हैं और उस पर चिलाने लगते हैं कि आखिर हुयंग भला उसे चूस क्यों करेगा साथ ही कहने लगते हैं कि अगर उसे इस बारे में पहले से मालुम था तो उसने उन्हें अभी तक इस बारे में क्यों नहीं बताया मिस्टर किम्ट को इतना ज़्यादा सर्प्राइज देखकर हौंग जुबी स्माइल करने लगती है सीन सिफ्ट होता है जहां हुयं की मॉम भी यूएस जाने के लिए तयार हो गई थी वो हुयं से कहने लगती हैं कि वो जो चाता है उसे पहले से उन्हें उस बारे में बता देना चाहिए साथ ही उसे ये कहकर वहाँ से जाने लगती हैं कि वो उन दोनों को यूएस में जल्द ही देखना चाहेंगी अब उनके वहाँ से जाते ही हुयं काफी एकसाइटेड होकर दोड़ते हुए सिधे होंगजु के घर के बाहर पहुंचता है लेकिन काफी बार खटखटाने के बाद भी होंगजु बाहर नहीं आती जिस पर वो होंगजु को डोड़ने के लिए दोड़ते हुए बाहर निकल जाता है लेकिन काफी डोड़ने के बाद भी उसे होंगजु नहीं मिलती अब साम होने पर हौंग जू भी वापिस अपने घर पहुंच जाती है और अंदर आते ही फर्स पर ही लेड़ जाती है उसी समय उसे हौंग जू के घर की लाइट जली भी दिखती है वो दौरते वी सिदे वहां जाता है पर बार-बार लाइट को जलते और भुशते देखकर ह पूयंग उसका दरवाजा नहीं खटकटाता और उसे भी यह अहसास हो गया था कि हॉंग जू इस समय काफी जादा अपसेट है दूसरी और दिखाया जाता है हेजी कू जो कि इसकूल में बैठे वे काफी जादा अपसेट लग रही थी क्योंकि सौन उसके किसी भी मैसेज कर रिप्लाइ नहीं कर रहा था वह अभी यह सोची रही थी कि सौन इस समय कहा होगा कि उसी समय सौन उसके फादर और बागी कुछ टीचर के साथ वहां पहुंच जाता है हेजी उसे हाई करती है लिकिन सौन उसके किसी भी एक्शन का कोई रिप्लाइ नहीं देता जिस पर लगती है कि उसे ऐसा लग रहा है कि वो डेटिंग कर ही नहीं रही है और काफी रिडेट होकर वहां से जैसे ही जाने लगती है उसकी हिल रास्ते में ही फच जाती है यह देखते ही उसके फादर भी कहने लगते हैं कि उन्होंने कई बार उसे मना किया है कि इस तरह के सूस पहन कर स्कूल ना आए साधी कहने लगते हैं कि भला इस लड़की से साधी कौन ही करेगा अब हीजी को अपने सेंडल को निकालते वे इतना श्ट्रगल करते वे देखकर अगले हीपल सौन भी उसके पास पहुँच जाता है और उसकी सेंडल निकाल कर खुद अपने हाथों से उसे पहनाने लगता है यह देखकर हीजी भी कहने लगती है कि इस तरह से उनकी सेक्रेट रिलेसंसिप के बारे में सब को पता चल जाएगा जिस पर सौन उसे ज़्यादा तो कुछ नहीं कहता पर उसे अब थोड़ा संभल कर रहने के लिए कहता है और अगले हीपल मिश्ट पर पर जाती है जो कि वहीं पर बैठ कर ब्रेक्वस्ट कर रही थी बीकुक को देखते ही जैसे ही संगपिल उन्हें बैठने के लिए कहता है बीकुक इसारो इसारो में कहने लगता है कि वह उस लेडी के साथ बैठना चाथा है संक्पिल भी अपना assignment तुरंट समझ जाता है और उनके टेबल पर बैठते ही कहने लगता है कि ये टेबल reserved है और उन्हें कहीं और बैठना होगा बीकुक भी अचाना की acting करने लगता है कि जैसे उसने मिजबे को अब देखा है और जाकर उनके साथ बैठ जाता है पर बीकुक को वहाँ देखते ही मिजबे अपना खाना छोड़कर जैसे ही जाने लगती है बीकुक उसका हाथ पकड़ लेता है और कहने लगता है कि उसे अपना खाना finish करना चाहिए उसके बाद भी जब मिजबे वहाँ से जाने कोसिस करती है तो बी कुक कहने लगता है कि वो उसे आज ऐसा केलर छोड़ कर ना जाए अब यह सुनकर मिस बेबी उसके साथ ब्रेक्वस्ट करने के लिए तयार हो जाती है अब उनके वहाँ पर वापस बैठते ही बी कुक बहुत ही जादा कुस हो जाता है और कहने लगता है कि उन्हें साथ मिलकर खाना खाना चाहिए पर मिस बेबी के एक्स्प्रेशन देखते ही वो चुप हो जाता है उसी समय संपिल भी आकर कहने लगता है कि वो दोनों उसके रेगुलर कस्टमर्स है इसलिए आज की ट्रेट में वो स्पाइसी चिकन उन्हें अपनी और से देना चाहता है मिस बेबी बी कुक से कहने लगती है कि उसे वैसे भी स्पाइसी चिकन काफी पसंद है बी कुक कहता है कि ये 20 साल पुरानी बात है और क्या उसे आज भी ये चीज यात है मिस बे कहने लगती है कि भला वही सब कैसे बूल सकती है क्योंकि हर डेट के बाद उसके फर्स पॉय फ्रेंड के बहुत ही बुरे हाल हो जाते थे ये सुनकर बी कु भी बहुत ही ज़्यादा खुस हो जाता है जिसके बाद वो खाते वे ड्रिंक करना शुरू कर देते हैं वही दूर से खड़े होकर संग्पिल भी ये चीज देख रहा था उस चीज को लेकर काफे खुस भी था वहीं मनीमन सोज रहा था कि सभी लोग डेट कर रहे हैं सिर्फ उसे छोड़ कर सीन सिर्फ उतार हमें दिखाया जाता है होंग जू को जो की ओबुक हाइ स्कूल में ही खड़ी थी कि कुछी देर बाद हुयंग भी वहाँ पहुँच जाता है जिसके बाद दोनों ही स्कूल में गुमना सुरू कर देते हैं हम जू कहती है कि वह दोनों एक साथ इस स्कूल में पहली बार गुम रहे हैं साथ ही कहने लगती है कि अगर वह यहाँ पर होता तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता और उनके स्कूल यर्स बहुत ही अच्छे बीते होते अब होंग्जू की बाते सुनकर अचाना की हुयंग उसका हाथ पकड़ लेता है और उसे उसके साथ यूएस चलने के लिए कहता है हुयंग कहने लगता है कि उसे नहीं लगता है कि अब वो उसके बेना जी पाएगा साथ ही कहता है कि वो उससे दुबारा अलग नहीं होना चाहता अब अचाना कि होंग जू भी उसे कहने लगती है कि वो उसे बहुत ही जादा पसंद करती है और कहती है कि वो उसे इस हद तक पसंद करती है कि उससे समझ नहीं आ रहा है कि अब वो क्या करेगी होंग जु कहती है कि वो उसे दिन बद दिन और भी ज़्यादा पसंद करते जा रही है लेकिन इसके आगे होंग जु कुछ खैप आती होंग कहने लगता है कि वो जानता है कि होंग जु की सारी precious things यहीं पर है और जो चीज उसे करना पसंद है वो सब चीजे भी यहीं पर है होंग जु भी उससे माफि मागने लगती है जिस पर होंग उसे चुप कर आता है और कहने लगता है कि उसका आंसर सुनकर अब वो काफी better feel कर रहा है अब होंग जु को आपसेट देखकर अचाना कि हो यंग वही पुरानी बुक निकाल कर होंग जु को दे देता है और कहने लगता है कि यह बुक उसे रास्ते में आते हुए मिली यह देखकर होंग जु भी काफी surprise हो जाती है हो यंग कहने लगता है कि इस बुक के साथ उनकी काफी सारे मेमरी जुड़ी हैं तो वो इस बुक को ऐसे कैसे फैंक सकती है जिसके बाद हो यंग हो यंग हो यंग से कहने लगता है कि वो जल्द ही उसके दुनिया में वापस आएगा और फिर उसे कभी भी खुद से दूर नहीं जाने देगा ये सुनकर जैसे हौंग जू फिर से रोने लगती है हुयंग उसे गले लगा लेता है और फिर कहने लगता है कि अब आज उन्हें फन करने के लिए कहां जाएए अब scene shift होता है जहाँ हौंग जू हुयंग को लेकर उसे लेड़ी की sawp में पहुंच गई थी जहां जाते ही हॉंग जू हुयंग से कहने लगती है कि उसे ये बहुत ही अच्छे तरीके से करना होगा अब जैसे ही वो लेड़ी उनके टेबल पर आती है हुयंग हॉंग जू को गोरते वे कहने लगता है कि सायद वो सच में पागल है और सिर्फ होंग जू के लिए ही ये देखकर वो लेड़ी भी काफी सर्प्राइज लग रही थी पर तभी होंग जू कहने लगती है कि उसमें बहुत ही ज्यादा बेकार एक्टिंग करी जिसके बाद वो दोनों ही इंजॉय करते हुए खाना खाने लगते हैं अब नेक सीन में ही वो दोनों हुयंग के घर पे आके एक क्रिस्मस ट्री सजाने लगते हैं और उसके खतम होते ही जैसी वो दोनों सेलफी रेने लगते हैं हुयंग फिर सो उसे किस कर देता है वो दोनों भी साथ में फोटो किचाते हैं काफी नजॉय करते हैं अब कुछ देर पार जूल्च होता है जहां होंन्rika की रूम में है जी उसे पूछने लगती है कि होयं को वापेस आने में कितना टाइम लग जाएगा होंन्ग जू कहती है कि अगर वह जल्दी से काम ख़तम कर पाया तो 6 महिने मेख में वह वह वापेस आ सकता है और हो सकता है कि उसे आने में उसे ज़्यादा टाइम भी लग जाए हेजी कहती है कि क्या तब तक उसका ऐसे ही बेट करते रहेगी साथ ही जैसी हेजी कहती है कि उसे नहीं लगता कि उसकी मौम सच में उस पर केश करेगी होंग जु कहने लगती है कि उसे उसके मौंपर पूरा भरूसा है और वो होयंग को साथ वापस ले जाने के लिए कुछ भी कर सकती है अब अचाना कि हेजी होंग जु से कहने लगती है कि वो बहुत ही अलग बेहव कर रही है साथ ही कहने लगती है कि अगर होयंग यहाँ पर नहीं रुख सकता तो उसे होयंग के साथ यूएस चली जाना चाहिए यह सुनकर होंग जू कहने लगती है कि अगर हो यूएस चली गई तो उसके साथ कौन हैंग आउट करेगा साथ ही संगपिल की हेल्प कौन करेगा अब हेजी अचाने की कहने लगती है कि उसे हुयंग पर बहुती ज़्यादा गुसा आ रहा है और अगर उसे इस तरह से वापस जाना ही था तो उसे एक कुरिया में आकर हॉंग जु की साथ रेलेसंसिप में नहीं आना चाहिए था अब जैसे ही हेजी कहती है कि उसे हुयंग से ब्रेक अप करके मुवाण कर लेना चाहिए हॉंग जु से कहने लगती है कि जब से हुयंग यहाँ पर आया है उसने अपनी लाइफ का हर एक दिन एक विकेशन की तरह जिया है साथ ही कहने लगती है कि अपनी life में पहली बार वो अपने हर एक दिन का बहुत ही जादा excited होकर wait करती थी कि आज उसके साथ क्या exciting होने वाला है साथ यह कहती है कि हन्ग के साथ बिताया उसका हर एक दिन उसके life का सबसे अच्छा दिन है अब हेजी के कहने पर कि जब तक होयंग वापस नहीं आता तब तक वो यूसे एंटरेटेंश करेगी होंग जु कहने लगती है कि उसे Mr. Sun के साथ डेट पर जाना चाहिए हेजी होंग जु से कहती है कि उसे भी कुछ दिनों का आफ ले जाना चाहिए क्योंकि उसने भी अपने काम से चुट्टी ली हुई है सीन सिफ्ट होता है जहां वो सभी हुयंग के घर पर पार्टी करने के लिए पहुँच गए थे अब एक तरफ सौन और हेजी एक दूसरे के साथ काफ़ एंजॉय कर रहे थे लाने को मिला है उसी समय संदिंक पूशने पर किider क्यों नहीं है पूसके एक हो लिए हुख कोश से कहता है यह वह हमने दिखाया घाता है विए जेट के साथ डेट पर गया हुआ था बहार आते ही मिजबे कहने लगती है कि ऐसे श्नू змवी डचे पर कॉन लेडी चलना पसंद करती है बीकुक भी कहने लगता है कि उन्होंने समर भी डेट किया था जिस वजे से वो ये व्यू मिस कर गए थे ये सुनते ही मिस भी कहने लगती है कि उन्होंने विंटर में ही डेट किया था और वो दोनों साथ में इस्कींग करने भी गए थे पर B.K.Wuk मिसबे को टीज करने के लिए कहने लगता है कि इस कीइग पर वो उसके साथ नहीं गया था और यह सुनकर मिसबे बहुत ही जादा जले सो जाती है कि वो इस कीइग पर किसी और के साथ गया था और उन्हें इतना जलेश देख कर भी कुख भी काफी इंजॉय करने लगता है अब scene shift होता है जहां वो सभी अपने first love के बारे में बात करने लगते हैं इसी बीच हेजी संगपिल से पूछने लगती है कि उन्हें सब के first love के बारे में मालूम है लेकिन सिर्फ उसी के first love के बारे में नहीं जानते संगपिल कहता है कि वो उसके first love को नहीं जानते फिर भी हेजी के काफी insist करने पर संगपिल कहने लगता है कि आज तक उसे उसका first love मिला ही नहीं है और जो भी next लड़की उसके life में आएगी वही उसका first love होगी लेकिन संगपिल का एक्स्प्रेसन से यहां पर ऐसा लग रहा था कि उसका फर्स लव हेजी है हेजी भी सौन से कहने लगती है कि उसका फर्स लव हेजी है और सौन के कहने पर कि उसका फर्स लव हेजी है वो उसे tease करने लगती है कि उसने तो कहा था कि उसका first love उसकी elementary school की teacher थी उसी समय हॉंग जू भी हुयंग को message करके कहती है कि आज अपने काम की वज़े से उसे राद बर अपने office में ही रुखना होगा और ये message पढ़ते ही हुयंग अपना coat पहन कर घर से बाहर आ जाता है कुछ देर बाद ही song भी उसके पास पहुंच जाता है और मौसम को देखकर कहने लगता है कि वो चाता है कि उसकी flight मिस हो जाए ताकि वो US ना जा पाए song कहता है कि उसकी love story के successful होने में एक छोटा सबाट उसका भी है क्योंकि उसी ने वो blind date उस cafe में set की थी और अगर वो वहाँ पर नहीं आता तो सायद उसकी love story इतनी जादा dramatic नहीं होती हो यंग भी उसे thanks कहता है कि उसकी वज़े से उसकी love story काफ़ी dramatic है अब scene shift होता है next morning जहां संग पिल और बीक वोक हो यंग का सामान उसके taxi में रख रहे थे संग पिल कहने लगता है कि होंग जू अभी तक उससे मिलने यहां नहीं आई हो यंग कहता है कि काम के वज़े से होंग जू को राद बर वहीं पर रुकना पड़ा साथ ही कहता है कि कुछ टाइम पहले ही उसकी phone पर होंग जू से बात हो गई है Hoo Young को जाते देख जैसे संकिल उसके गले लगता है Hoo Young कहने लगता है कि वो बहुत ही जदा वीर्ड लग रहा है साथ ही Big Book भी उसे कहने लगता है कि उसका Hang Jo के साथ सब कुछ अच्छे से चलता रहेगा और उसे चिंतकरने की ज़रत नहीं है वहीं हुयंग उन दोनों को काम पर जाने के लिए कहकर टैक्सी में बैट कर एड़पोर्ट के लिए निगल जाता है सीन सिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है जूनों को जो की उसी हाई स्कूल में बच्चों को एक क्लास दे रहा था और उन्हें एक राइटर बनने के लिए क्या के जरूरी चीज़े हैं इस बारे में बता रहा था उसकी ये क्लास मिश्टर किम, सौन और हेजी भी बाहर खड़े होकर देख रहे थे अब अचानक ही मिश्टर किम कहने लगते हैं कि वो बिना कुछ बाए बोले ही उन्हें चला गया और उसे जाने से पहले कम सकम उनसे मिलना चाहिए था एजी कहने लगती है कि अगली बार जब वो आएगा तो उनसे जरूर मिलेगा लेकिन मिस्टर किम तो सौन के वज़े से बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहे थे और उसे कहने लगते हैं कि उसे सिर्फ अपने सन इनलॉग की जरूरत है सौन भी उनकी ये बात सुनकर काफी ज़्यादा खुश हो जाता है और कहने लगता है कि वो हमें सोंका पार्टनर बन कर रहेगा इधर बातों ही बातों में स्टूडरंट जुनों से पूशने लगते हैं कि वो अपने नेक्स नोवल किस चीज़ पर लिखने वाला है सीन सिफ्ट होता है एरपोर्ट पर जहाँ हुयंग बैट कर अपनी फ्लाइट का ही इंतजार कर रहा था इसी बीच हमें एक लेड़ी को दिखाया जाता है जो की अपना सामान पैक करके अच्छे से तयार होकर एरपोर्ट के और ही जा रही थी और कुछी देर बाद हमें पता चलता है कि ये कोई और नहीं बल्कि होंग जु ही है अब होंग जु को वहाँ देखकर हुयंग बहुत ही ज़्यादा सर्प्राइज हो जाता है और उससे पूछने लगता है कि वो यहाँ क्या कर रही है होंग जु कहने लगती है कि उसने कभी उसी इतना ज़्यादा सर्प्राइज नहीं देखा हो यंग उसे गले लगा लेता है वहीं हो यंग भी उसे कहने लगती है कि ये कोई coincidence नहीं है और वो उसके पास से फिस्वर जिस आई है ताकि वो उसे बचा सके हो यंग भी उसे उसके पास आने के लिए ठेंक्स कहता है और अगले ही पल उसे किस कर देता है साथ ही कहने लगता है कि इस लाइफ में उन्हें और कितने ज़्यादा coincidence देखने को मिलेंगे इसे के साथ हमें पास्ट का एक flashback दिखाया जाता है जिस दिन होंग जु की तेवे काफी ज़्यादा खराब थी और यहीं पर हमें एक scene दिखाया जाता है जहां होंग और होंग जु दोनु ही अपने अपने रास्ते जा रहे थे तभी होंग जु एक cyclist से जैसे टकराने वाली होती है होंग उसे बचा लेता है और वो cyclist होंग के pair के उपर ही cycle चड़ा कर ले जाता है होंग जु होयंग को थैंक्स केने कोशिस करती है लेकिन होयंग बिना उसे कुछ कहे ही वहां से चला जाता है और यहीं हमें पता चलता है कि आकर ड्रामा की starting में होयंग का pair factor किस वज़य से हुआ था और जिस बस में था पहली बार वहीं पर वो दोनों आपस में मिले थे यहीं होंग जु कहती है कि वो दोनों मिले और फिर उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और यहीं उनकी story है अब यहीं प्रेजन में दिखाया चाता है जहां वो दोनों ही अपने flight के और जाने लगते हैं होंग जो भी कहने लगती है कि वो पहली बार abroad जा रही है और उसे इस बात की खुशी है कि वो हुयंग के साथ जा रही है साथ ही कहने लगती है कि वो जाने से पहले उसकी mom के लिए भी कुछ gift ले कर जाएंगे अब अचानक होंग पोशने लगता है कि वो सिर्फ ये ensure करना चाता है कि क्या वो अपने साथ visa लेकर आई है और होंग जो उसे tease करने लगती है कि ये visa क्या होता है और उसके पास तो ऐसी कोई भी चीज नहीं है साथ ही कहने लगती है कि क्या उसके साथ जाने के लिए उसे किसी वीजा की जरुरत पड़ेगी इस पर होयंग भी से कहता है कि अगर उसके पास वीजा नहीं है तो उसे यूएस में गुशने भी नहीं दिया जाएगा और उसे बाद में अकेली ही आना पड़ेगा और यह कहते हुए वो दोनों ही इंजॉय करते हुए अपनी फ्लाइट के और निकल जाते हैं और इसी सीम के साथ ये ड्रामा भी यहीं पर खतम हो जाता है तो आपको इस ड्रामा के एक्स्प्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और जल्द ही बहुत ही सारे इंट्रस्टिंग के ड्रामाज रिलीज होने वाले हैं जिन में से एक को हम नेक्स डे ही सुरू करने वाले हैं तो अगर आप चाते हैं कि कोई भी ड्रामा आपसे मिस ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाएं तो मिलते हैं एक और नए ड्रामा एक्स्प्लेनेशन के साथ तब तक के लिए बाई बाई